Hello everyone, a very good morning to all of you and स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन में। दोस्तों आज हम बात करने वाले top 100 arithmetic क्वेश्चंस के बारे में। तो लास्ट सेशन में हम लोगों ने नंबर सीरीज के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व किया था और आज के सेशन में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं arithmetic की। देखिए आरआरबी का पीओ या क्लर्क का एग्जाम अगर आप निकालना चाहते हैं तो आपका arithmetic डेफिनेटली स्ट्रांग होना चाहिए। मतलब नंबर सीरीज हर कोई बनाएगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हर कोई बनाएगा, सिंप्लीफिकेशन हर कोई बनाएगा, तो चैलेंज कहाँ पर आता है सर? चैलेंज आता है arithmetic की। और आज के सेशन में हम arithmetic के क्वेश्चंस करने वाले हैं। top 100 क्वेश्चन तीन से चार पार्ट में हम लोग कंप्लीट करेंगे। मतलब आज क्लास नंबर वन रहेगा, इसके बाद सेकंड क्लास और थर्ड क्लास, इस तरीके से टोटल हंड्रेड क्वेश्चन जो बार बार रिपीटेड पूछे जाते हैं हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। तो सेशन को आगे बढ़ाने से पहले कमेंट करेंगे ऑल आर रेडी, सभी लोग तैयार है, साउंड ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर, किसी को कोई डाउट दिक्कत परेशानी या हैरानी तो नहीं है? कमेंट करेंगे फास्ट, देन हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। कल हमारा क्लास नहीं हो पाया था, कुछ इमरजेंसी थी, इस वजह से कल क्लास नहीं हुआ था, तो आज से हम लोग top hundred arithmetic series start करते हैं। Good morning Razia, Ragini, very good morning, Lokendra good morning. चलिए स्टार्ट करते हैं, आ जाते हैं, बात कर लेते हैं सर कि देखो आपके सामने अगर क्लर्क का एग्जाम रहेगा, क्लर्क एग्जामिनेशन में arithmetic के 10 से 12 क्वेश्चन तक पूछे जाते हैं और अगर पीओ की बात की जाए तो पीओ में 15 क्वेश्चन तक भी पूछे जा सकते हैं। अब जो ज़्यादातर चैप्टर जहां से arithmetic के सवाल बनते हैं वो होता है percentage, ratio, profit and loss, time and work, speed, time and distance. ये वो टॉपिक है जहां से आपको 100% क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है और ये सवालों को आपको कम टाइम में बनाना है। अब सर इसका मतलब ये है कि प्रोबेबिलिटी के सवाल कम आते हैं, मेंसुरेशन के सवाल कम आते हैं तो स्किप करना है? बिल्कुल नहीं। आप इस एग्जामिनेशन के लिए कोई भी चैप्टर को स्किप नहीं कर सकते, आपको सारे चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे। एक भी चैप्टर आप स्किप करेंगे, क्लर्क का कट ऑफ ज़्यादा जाता है, क्वेश्चन अगर स्किप कर दिया तो हमारे नंबर ही नहीं बन पाएंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों तो स्टार्ट करते हैं सेशन को, आते हैं अपने पहले सवाल की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आप सभी के सामने, सवाल का आंसर क्या बनेगा ये आपको बताना है। देखिए सवाल में क्या दिया है, the income of Sita, Geeta, Babita are in the ratio four five six respectively and their spending are in the ratio of six seven eight. Income का रेशियो दे रखा है, एक्सपेंडिचर का रेशियो दे रखा है और सीता के बारे में बोला गया है सीता अपनी सेविंग का वन फोर्थ इनकम सेव करती है, तो आपको तीनों की सेविंग का रेशियो बताना है क्या होने वाला है। सीता, गीता, बबीता की सेविंग का रेशियो क्या होगा? What is the ratio of Sita, Geeta, Babita की सेविंग? क्या होगा इस सवाल का आंसर? चलिए दोस्तों लेट्स सी, देखते हैं क्या होगा आंसर सवाल का। अगर यहां पर सवाल को ध्यान से देखा जाए, सवाल को अगर ध्यान से देखा जाए तो इनकम का जो रेशियो दे रखा है ठीक है, जो क्वेश्चन में गिवन है वैसा का वैसा लिख देते पहले। सीमा, गीता एंड बबीता, इन तीनों की इनकम का जो रेशियो दे रखा है वो दे रखा है चार, पाँच एंड छः। और आपको क्या दिया है, एक्सपेंडिचर का रेशियो दे रखा है, एक्सपेंडिचर बोलेंगे या स्पेंडिंग बोलेंगे, दोनों एक ही बात है। और ये रेशियो दे रखा है सर सिक्स, सेवन एंड एट। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम लोगों को गीता के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है। क्या दिया है, गीता अपनी सेविंग करती है वन फोर्थ से, इनकम के वन फोर्थ से सेविंग कर रही है। देखो वन इधर नहीं लिखते, इधर लिख देते हैं, one by four, one by four saving कर रही है। इसका मतलब अगर इसका इनकम चार यूनिट रहता है तो उसमें से एक यूनिट ये सेविंग करती है। अब देखो इनकम अगर चार है, उसमें से एक रुपया बचा लिया तो खर्च कितना आ गया, तीन रुपया। तो हम बोल सकते हैं सर चार में से एक अगर बचाया तो तीन यूनिट क्या करेगी, स्पेंड करेगी या एक्सपेंडिचर हो जाएगा। अब दोस्तों देखो यहां पर क्या करना है, एक छोटा सा काम करना है और क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। आपको बैलेंस करना है। बैलेंस कैसे करेंगे सर, देखेंगे। देखो सीता, गीता, बबीता में हम लोगों को जो इन्फॉर्मेशन गिवन है वो सीता की है। तो एक काम करेंगे आप लोग, पहले ना सीता की इनकम इक्वल कर लो, इनकम और एक्सपेंडिचर को इक्वल करना है, मतलब ये चार और ये छह को बराबर करना है। तो क्या करोगे सर, इन दोनों को इक्वल करना है तो इधर तीन का मल्टीप्लाई कर देते, इधर दो का मल्टीप्लाई, रेशियो में किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई कर सकते हैं हम लोग। तो क्या होगा, आप जैसे ही तीन से मल्टीप्लाई करोगे सीता की इनकम बारह बन जाएगी और दो से मल्टीप्लाई करोगे एक्सपेंडिचर भी बारह बन जाएगा। मतलब अभी का सिनेरियो ये हो गया है, सीता जितना कमाती है सारा का सारा खर्च कर देती है। अब देखो आप अगर देखेंगे कि सर इनकम और एक्सपेंडिचर का रेशियो चार और तीन का होना चाहिए, सीता का क्या होना चाहिए, फोर एंड थ्री का होना चाहिए। दैट्स वाई अब अगर हम लोग यहाँ पर चार से मल्टीप्लाई कर देते हैं और यहाँ पर तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो पहले तो हमने इक्वल कर दिया, चार तिया बारह, छह दूना बारह। अब चार का मल्टीप्लाई करेंगे और तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो इनकम एक्सपेंडिचर का रेशियो चार और तीन का बन जाएगा। बन गया, काम खत्म हो गया। अब देखो मल्टीप्लाई हमको करना है इस नंबर से और इस नंबर से, कुछ कॉमन दिख रहा है सर, तीन से तीन को कैंसिल करते हैं, दो से यहाँ पर दो को कैंसिल किया, मतलब पहले वाले रेशियो में दो का मल्टीप्लाई कर देंगे, सवाल खत्म हो जाएगा। मल्टीप्लाई कर देते हैं तो इनकम कितना हो जाएगा, एक्सपेंडिचर कितना हो जाएगा, दो का मल्टीप्लाई किया आठ, दो का मल्टीप्लाई किया दस, दो का मल्टीप्लाई किया बारह, छः सात और आठ। अगर यहाँ पर आप सेविंग देखेंगे तो सेविंग कितना हो जाएगा, आठ में से छह गया दो, दस में से सात गया तीन और चार, ये आपका आंसर हो जाएगा। मतलब सिंपल सवाल था, यहाँ पर आप लोगों को रेशियो को बैलेंस करना है और अगर आप रेशियो को बैलेंस कर पाते हैं तो आपका आंसर बहुत जल्दी बन जाएगा। अगली बार ऐसा सवाल दिखता है तो आपको देखकर समझ में आना, सर इनकम को इक्वल कर देते हैं और फिर इनकम और एक्सपेंडिचर का जो रेशियो चाहिए उससे मल्टीप्लाई करो, इनकम में से एक्सपेंडिचर डायरेक्ट माइनस करो, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, खुशी का कहना है सर आज खुशी आपको तो पहले भी देखा है, पहली बार क्लास अटेंड कर रहे हो। अच्छा, बहुत से बच्चे यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ लेट आ रहे हैं। भाई साहब लेट क्यों हो गए आज? आज लेट होने का रीज़न है यही तो नहीं है कि रीजनिंग का क्लास लेट छूटा है। आई थिंक रीजनिंग का क्लास आपका लेट खत्म हुआ होगा, दैट्स वाई आप लोग शायद लेट हो गए हैं। ठीक है, क्लियर। चलिए, जो ये क्वेश्चन छोड़ चुके हैं, मतलब जिनका रह गया है, रिकॉर्डेड थोड़ा देख लेना। फिलहाल के लिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला सवाल दोस्तों ये रहा आप सभी के सामने, ट्राई करो, बताओ क्या बनेगा इस क्वेश्चन का आंसर। पी और क्यू की मंथली इनकम दे रखी है, एक्सपेंडिचर भी दे रखा है, सेविंग भी दे रखी है, और इनकी मंथली इनकम का डिफरेंस क्या बनेगा ये आपको बताना है। सचिन सर ने लेट कर दिया, कोई बात नहीं। चलिए, यहां पर आपको मंथली इनकम में डिफरेंस बताना है पी एंड क्यू का। यार मैंने ना एक इनकम एक्सपेंडिचर का वीडियो बनाकर अपलोड किया था, इस टाइप के सवालों को किस तरीके से बनाना है वो पूरा डिटेल में बताया था कि अगर आपको इनकम अलग दे रखा है, एक्सपेंडिचर अलग दे रखा है, सेविंग अलग अलग दे रखी है तो कैसे करेंगे, सेविंग अगर इक्वल होती है तो कैसे करेंगे, रेशियो में कुछ बैलेंस करना हो तो सवाल को कैसे करेंगे। इस टाइप के सवाल का हमने एक रिकॉर्डेड क्लास किया था, उसमें सारी चीजों को देखा था। तो आई थिंक इस सवाल को आप लोग बहुत जल्दी से बना सकते हैं। मैं देख पा रहा हूं यहां पर अभी तक किसी का आंसर नहीं है, मानस का आंसर आ गया है ट्वेल्व थाउजेंड। दोस्तों ऐसे सवालों को कभी भी आपको इनकम का रेशियो दे रखा है, एक्सपेंडिचर का रेशियो दे रखा है और सेविंग भी अलग अलग दे रखी है सर, बेस्ट तरीका है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। कैसे करेंगे? आपको पता है इनकम का रेशियो कितना दे रखा है। अब बोलेंगे सर पी एंड क्यू की इनकम का रेशियो तो आठ और पांच का दे रखा है, ठीक है। एक्सपेंडिचर के बारे में बताओ, पांच और तीन दे रखा है। सेविंग के बारे में बताओ सर, सेविंग रेशियो में नहीं है, रुपीस में, रुपीस में लिख दो twenty four thousand and twenty thousand, ठीक है, यहां तक क्लियर। अब आपको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड लगा देना है। आठ में तीन का मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी फोर, पांच में पांच का मल्टीप्लाई किया twenty five, twenty five minus twenty four one unit. एक बार फिर से देखें क्या किया, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, क्रॉस मल्टीप्लाई माइनस किया वन यूनिट। अब ऐसा ही यहां पर क्रॉस मल्टीप्लाई करके माइनस कर देंगे। ट्वेंटी फोर थ्री जा सेवेंटी टू एंड ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, हंड्रेड में से सेवेंटी टू माइनस किया ट्वेंटी एट के, एक यूनिट का वैल्यू अट्ठाईस हजार है। आपको क्या बताना है? सो डिफरेंस बताना है किसका, इनकम का। इनकम का जो डिफरेंस है वो कितना है, eight minus five three unit है, तो तीन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट के इंटू थ्री, तीन से मल्टीप्लाई किया बना कितना एटी फोर के, दैट मीन्स एटी फोर थाउजेंड इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू। यही पूछा है ना आपसे, difference in their monthly income, तो डिफरेंस मेरे भाई एटी फोर थाउजेंड आ रहा है, आप लोगों का आंसर ट्वेल्व थाउजेंड क्यों आ रहा है? ट्वेल्व थाउजेंड जिनका भी आंसर है खड़े हो जाएंगे और ये बताएंगे वाई, वाई ट्वेल्व थाउजेंड।
सुमन, डिम्पल, गोल्डी, रागिनी, अमृता, शिवम, आकांक्षा। ये क्वेश्चन देखे ना हम लोगों ने, अगर यहाँ पर सेविंग इक्वल हो जाती तो हम लोग रेशियो को डायरेक्ट बैलेंस करके सवाल को बनाते हैं, बट अगर सेविंग अलग अलग दे रखी है तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के साथ इस टाइप के सवालों को हम लोगों को बनाना है और आंसर टिक करना था। ठीक है, ओके सर एक बार रिपीट कर दो ना प्लीज। ओके रिपीट कर देते हैं, बट यार एक बार में समझने की कोशिश करो। देखो सिंपल फंडा है अपनी क्लास का, आपको जब टाइम मिलता है ना उस टाइम पे सॉल्व करो, है ना, बन जाता है उतने टाइम में तो बहुत अच्छी बात है। अगर उतने टाइम में नहीं बनता है, जब एक्सप्लेनेशन स्टार्ट होता है तो यहाँ पर बोर्ड पर ध्यान देंगे, क्योंकि एक ही सवाल को अगर बार बार रिपीट करेंगे तो top 100 क्वेश्चन करने के लिए हमको 8 से 10 क्लास करनी पड़ेगी फिर। ठीक है, एक बार रिपीट कर दे। देखो ये आपको गिवन है, ये आपको गिवन है, ये आपको गिवन है, जो गिवन है वो रख दिया। अब क्रॉस मल्टीप्लाई किया 24 और 25, 25 में से 24 माइनस किया एक यूनिट, क्रॉस मल्टीप्लाई किया 100 और ये 72, 100 में से 72 को माइनस किया 28, तो एक यूनिट का वैल्यू 28। हमसे डिफरेंस पूछा है दोनों की इनकम का, दोनों की इनकम का डिफरेंस जो बन रहा है 3 यूनिट है, 3 यूनिट का वैल्यू 28 इंटू थ्री तो एटी फोर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब कोई भी पाप नहीं करेगा, कोई भी गलत नहीं करेगा। अगला सवाल प्रायिकता, दैट मीन्स प्रोबेबिलिटी। क्या इस सवाल को आप लोग बना पाएंगे? क्या इस सवाल का आंसर आप लोग बता पाएंगे? When three fair coins are tossed together, what is the probability of getting at least two tail? कम से कम दो टेल आने की संभावना क्या होगी? प्रोबेबिलिटी। सर इस क्लास की पीडीएफ मिलेगी ना टेलीग्राम ग्रुप पर, हर आगे नहीं सारे क्लासेस के आपको पीडीएफ मिल जाएंगे, जितने भी सवाल हम लोग देखेंगे सारे आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। और दोस्तों top 100 arithmetic का मेन मोटिव क्या है ये समझ लो आप लोग। सर इसका मेन मोटिव ये है कि हम लोग यहाँ पर 100 क्वेश्चन arithmetic के जब प्रैक्टिस करेंगे तो वहां पर देखेंगे कौन से टॉपिक ऐसे हैं जिनके सवाल नहीं बन पा रहे हैं। लाइक अगर आपसे प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन नहीं बनता है तो ध्यान रखना प्रोबेबिलिटी अच्छे से पढ़ना है आपको। आपसे अगर टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन नहीं बना मतलब टाइम एंड वर्क को आपको अच्छे से पढ़ना है, अभी वो कंप्लीट नहीं हुआ है, तो एक आइडिया मिल जाएगा कौन कौन से चैप्टर को आपको रिस्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है। वन बाई टू पूजा का आंसर है, मानस का वन बाई फोर है, आराध्या का जो आंसर था वो उन्होंने डिलीट कर दिया है, बहुत शानदार। चलिए आ जाइए, लेट्स सी देखते हैं क्या होगा आंसर। देखो ऐसे सवालों को बनाने का सबसे बेस्ट तरीका जो है, पहले तो तीन कॉइन को टॉस किया और बोला गया कि एटलीस्ट टू टेल होना चाहिए, दो टेल होना चाहिए, मतलब दो टेल होगा चलेगा, तीनों के तीनों टेल होंगे सर तो भी चलेगा, यही कंडीशन है। अगर दो टेल हुआ तो एक हेड हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप तीन सिक्कों को एक साथ एक साथ उछालते हैं तो आपका जो बनता है favourable outcome divide by total outcome, total outcome 2 की पावर 3 एड बन जाएगा। अब फेवरेबल देखना है दोस्तों, तीनों टेल आने का केवल एक ही केस बनेगा, बट टेल टेल हेड आने के जो केसेस बनेंगे वो कितने बनेंगे सर? ये भी हो सकता है टेल हेड टेल हो जाए, ये भी हो सकता है, ठीक है। हेड टेल टेल हो जाए, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो एक केस ये बन सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है। एक दो तीन चार, टोटल फेवरेबल केस कितने बन गए, चार, और आंसर कितना हो गया, एक बट्टा दो। One by two is the correct answer of this सवाल, ऑप्शन नंबर टू। ऑप्शन टू यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो ये तो आम जिंदगी है सर, इस तरीके से जो बनाएगा। आप लोगों को ना परम्यूटेशन का यूज करके डायरेक्ट बनाने की कोशिश करना है। मतलब अभी तो सर तीन सिक्के थे तो ठीक है, हम लोगों ने केसेस बना लिए। कल अगर चार सिक्के होते, पांच सिक्के होते, छह सिक्के होते, फिर ये मेथड से आपको बहुत टाइम लगने वाला है। आप क्या करेंगे सर, सिंपल सा देखेंगे कि ऐसे सवालों को कभी भी आपको डील करना है, सिंपल लिख दो कौन कौन सी कंडीशन आपके फेवर में है। सर दो टेल चाहिए चलेगा, तीनों के तीनों टेल चाहिए चलेगा, दो टेल एक हेड। अब देखो इसको अरेंज करो, टोटल लेटर्स कितने हैं, एक दो तीन, फैक्टोरियल थ्री, इसमें टी दो बार रिपीट हो रहा है, factorial two, factorial three by factorial two का जो वैल्यू बनेगा वो तीन बन जाएगा और ये केवल एक ही केस बनेगा, फेवरेबल चार, टोटल आठ, आंसर वन बाय टू। इस तरीके से आपको सवाल बनाना है, मतलब अलग अलग केसेस नहीं निकालना है। आपको पता चल गया मेरे भाई कि डबल टेल और एक हेड हमारे फेवर में है, तो इसको कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, दैट इज परम्यूटेशन। एक दो तीन फैक्टोरियल थ्री, सर टी दो बार रिपीट हो रहा है, फैक्टोरियल टू से डिवाइड किया, फैक्टोरियल थ्री का वैल्यू सिक्स, फैक्टोरियल टू का value two, six by two three, मतलब तीन यहां पर अलग अलग केसेस बनने वाले हैं। तीन प्लस एक चार, चार बटा आठ, one by two is the correct answer. ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी चैप्टर ना बहुत आसान होता है अगर ठीक से पढ़ा तो, और अगर ठीक से नहीं पढ़ा तो बहुत डिफिकल्ट भी हो जाता है। अगला सवाल दोस्तों ये रहा, सवाल का आंसर क्या होगा फास्ट बताएंगे। एजेस का एक सवाल यहाँ पर एक स्टार लगा लेना दोस्तों, आपको प्रीलिम्स में एजेस का एक सवाल पक्का देखने को मिलेगा और रेशियो बेस्ड हो सकता है, जैसे कि ये सवाल दिया है। The age of father is four times of his daughter. Five years ago, the father was nine times as old as his daughter. पांच साल पहले का भी रिलेशन दे रखा है और आपका प्रेजेंट रिलेशन भी दे रखा है। Calculate present age of father, father का प्रेजेंट एज आपको कैलकुलेट करना है। और इस सवाल को उड़ा दिया आप लोगों ने। भाई बहुत सिंपल सा सवाल है ये तो, कि सर देखो क्या बोला गया है, पिताजी जो है डॉटर से फोर टाइम्स है प्रेजेंट में, प्रेजेंट का रेशियो तो पी फॉर प्रेजेंट लिख देना ताकि कभी कोई गलती ना हो। अब पांच साल पहले रेशियो नाइन और वन का हो गया, ठीक है। अब देखो यहां पर बहुत सिंपल सी बात है कि सर यहां पर डिफरेंस देखते हैं, नौ और चार का पांच बन रहा है और डॉटर पहले भी एक थी बाद में भी एक है, मतलब पांच साल पहले एक थी और पांच साल बाद भी एक ही है, डॉटर का एज चेंज ही नहीं हो रहा है, रेशियो बैलेंस नहीं है। इसको बैलेंस करने का सबसे सिंपल तरीका क्या है सर, डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस निकालो ये बन जाएगा आठ, इन दोनों का डिफरेंस निकालो ये बन जाएगा तीन। अगर आप रेशियो का डिफरेंस निकालते हैं और इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपका ये डिफरेंस और ये डिफरेंस ऑटोमेटिक इक्वल हो जाएगा। करके देखते हैं सर, ऊपर मल्टीप्लाई किया 27 और तीन का मल्टीप्लाई किया तीन हो जाएगा, आठ का मल्टीप्लाई नीचे किया आठ तिया चौबीस, और आठ का मल्टीप्लाई किया, कुछ तो गड़बड़ दिख रही है मेरे को, नौ में से एक गया, पाँच साल पहले का रेशियो कितना था, father was nine five years ago, पाँच साल पहले नौ और एक का रेशियो था, और प्रेजेंट में देखा जाए तो फोर टाइम्स है, चार और एक का रेशियो है। डिफरेंस निकाला, आठ हो गया, तीन हो गया, आठ चौक बत्तीस होगा, सॉरी थर्टी टू होगा और ये आपका एट हो जाएगा। अब डिफरेंस देखो आपको दिख जाएगा कि सर इधर भी पांच यूनिट का डिफरेंस है, इधर भी पांच यूनिट का डिफरेंस है। पांच यूनिट इक्वल टू पांच साल, इसका मतलब एक यूनिट का वैल्यू एक साल, क्योंकि दोनों में पांच साल का गैप था। पांच यूनिट का वैल्यू पांच साल, एक यूनिट का वैल्यू एक साल। अब हमको निकालना है present age of father. Present कौन सा वाला है सर? नीचे वाला। और प्रेजेंट एज ऑफ फादर कितना है? Thirty two. Thirty two is the correct answer. अगर सवाल में पूछता है what is the present age of daughter, eight. What is the age of father after five year, ध्यान से सुनना, what is the age of father after five year अगर पूछता तो आप थर्टी टू में फाइव को ऐड कर देते हैं, थर्टी टू प्लस फाइव थर्टी सेवन होगा। गलती से ट्वेंटी सेवन प्लस फाइव करके थर्टी टू मत बता देना, वो प्रेजेंट एज आ जाएगी। ठीक है, ओके, चलो और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला सवाल ये रहा, इस सवाल का आंसर क्या होने वाला है? Boat and stream, speed of boat आपको दे रखा है 20 kilometre per hours, it take four hour to go up stream and two hour go to down stream between two points. What is the speed of stream? Speed of stream आप क्या बताना चाहते हैं? चलिए आ जाइए दोस्तों, बनाते हैं। देखो ध्यान से समझना सर, ऐप पर क्लासेस कैसे चलाते हैं, आ, किसका कहना है? कोब, आ, कोबम का कहना है। कोबम मेरे दोस्त ऐप पर है ना एक वीडियो बना हुआ है, आप ऐप पर थोड़ा सर्च करेंगे ना तो आपको एक वीडियो दिख जाएगा जिसके अंदर क्लास कैसे चलता है, डीपीपी कहाँ मिलता है, आपके डाउट कैसे सॉल्व होते हैं, इसके सारे वीडियो बना के रखे हैं। आप उन वीडियोस को देखेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो जो भी डाउट है ना वहाँ पर वीडियो बना के रखे, वीडियो को देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि ऐप पर क्लासेस किस तरीके से करनी है। दोस्तों इस सवाल की अगर बात करें तो याद है आज से 200-300 साल पहले आपने कंपोनेंडो डिविडेंडो पढ़ा था, पढ़ा है सभी ने कंपोनेंडो डिविडेंडो? भूल तो गए होंगे बट पढ़ा है, ये याद है ना, तो उसी का यूज करना है ऐसे सवालों में। देखो क्या करना है आपको, कंपोनेंडो डिविडेंडो से बना सकते हैं सर, या फिर हम रेशियो से भी बना सकते हैं इस सवाल को। इस सवाल को रेशियो से करेंगे आई थिंक और ज्यादा बेटर हो जाएगा। रेशियो मेथड से इस सवाल को करते हैं। देखो दोस्त क्या चल रहा है कि आपको अप स्ट्रीम में कुछ डिस्टेंस कवर करना है और वही डिस्टेंस डाउन स्ट्रीम में भी कवर करनी है, यही बोला गया है। अप स्ट्रीम का जो टाइम है वो चार घंटा है, डाउन स्ट्रीम का टाइम जो है वो दो घंटा है। मतलब अगर आप ऊपर जाएंगे तो चार घंटे लगेगा और नीचे आएंगे तो दो घंटे लगेगा। मतलब सर जितना डिस्टेंस ऊपर जाने में लग रहा है, जितना डिस्टेंस ऊपर जाके हम कवर कर रहे हैं उतना ही डिस्टेंस वापस आना है। दैट मीन्स डिस्टेंस जो है वो सेम कवर करना है, डिस्टेंस सेम कवर करना है। अब आप ये बात को जानते हैं ना सर, क्या speed equal to distance upon time होता है। अब अगर डिस्टेंस कांस्टेंट हो जाती है तो फिजिक्स में आपने पढ़ा है कि अगर कोई कांस्टेंट होता है तो उसको हटा के हम इनवर्स का साइन यूज कर सकते हैं। इसका मतलब सर स्पीड जो है वो टाइम का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। ठीक है, खत्म फिर सवाल।
डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम में टाइम का रेशियो देखो, डाउन स्ट्रीम में सर दो घंटे लग रहे हैं और अप स्ट्रीम में चार घंटे लग रहे हैं, तो ये रेशियो जो बनेगा टाइम का वो बन जाएगा एक और दो का, ठीक है सर। टाइम का रेशियो एक और दो का बन गया तो दोस्तों स्पीड का रेशियो इसका इनवर्स होगा टू एंड वन हो जाएगा। डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या होता है सर? डाउन स्ट्रीम का मतलब होता है speed of boat plus speed of current. Up stream का मतलब क्या होता है sir? Speed of boat minus speed of current. इसका जो रेशियो दे रखा है वो दो और एक का दे रखा है। अब दोस्तों यहाँ पर कंपोनेंडो डिविडेंडो आप लगा दो, आपका काम हो जाएगा। सर कैसे लगा है देखो, इन दोनों को एक बार ऐड करना और माइनस करना है। इन दोनों को जब ऐड करेंगे एस सी से एस सी कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना two S B, two S B, ठीक है। दोनों को जब माइनस करेंगे तो S B S B cancel हो जाएगा, टू एस सी हो जाएगा। वैसे ही दोनों को ऐड किया तीन हो गया, दोनों को माइनस किया वन हो गया, दो से दो कैंसिल, ये आपका रेशियो आ गया किसका, speed of boat speed of current का। अच्छा बोट का वैल्यू आपको दे रखा है, कितना दे रखा है सर? स्पीड ऑफ बोट हम लोगों को जो गिवन है, सब कुछ करेक्ट है ना, speed of boat in still water twenty दे रखा है, तो स्पीड तीन का वैल्यू बीस दे रखा है, तीन का वैल्यू अगर बीस किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है दोस्तों, तो एक यूनिट का वैल्यू जो बनेगा वो बनेगा ट्वेंटी बाय थ्री, मतलब स्पीड ऑफ करंट का जो वैल्यू निकल कर आएगा बीस बट्टा तीन किलोमीटर पर आवर्स होगा। आंसर नन ऑफ दिस हो जाएगा, इसमें से कोई भी आंसर नहीं होगा। क्या होगा इसका answer? None of this is the correct answer of this सवाल। तो प्यारा सा सवाल था, है ना, सुंदर सा सवाल था। और मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पर आंसर बोथ थ्री एंड फोर कर रहे हैं भाई, बोथ थ्री एंड फोर बिल्कुल नहीं है। अच्छा ये देख कर देखो कितने क्रांतिकारी हम लोग कि सर ये टेन किलोमीटर पर आवर्स दे रखा है, ये ऑप्शन में भी टेन किलोमीटर पर आवर्स दे रखा है, तो लगा लिया हमने हमारा क्रांतिकारी दिमाग और बोल दिया सर टेन आंसर होगा। टेन आंसर नहीं है मेरे दोस्त, यहाँ पर आंसर जो बनेगा ट्वेंटी बाई थ्री था। और एक बार ये बता देंगे सवाल सभी को क्लियर है। देखिए कभी भी स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस का, चाहे वो ट्रेन का क्वेश्चन हो, चाहे वो बोट एंड स्ट्रीम का क्वेश्चन हो, चाहे स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन हो, अगर स्पीड डिस्टेंस या टाइम में कोई भी आपको कांस्टेंट दिख जाता है तो रेशियो मेथड से सवाल को बनाओ। जैसे डिस्टेंस अगर सेम हो गया तो स्पीड टाइम का इन्वर्स हो जाएगा, टाइम अगर कांस्टेंट हो गया तो स्पीड डिस्टेंस का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा हमने टाइम का रेशियो लिखा दो सेकेंड, रेशियो निकालने में दो सेकेंड लगा, स्पीड का रेशियो टू टू वन चार सेकेंड, और ये हमने यहाँ पर जो सॉल्व किया कंपोनेंट और डिविडेंड लगाया तो छह सेकेंड और लगेगा, दस सेकेंड में सवाल कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। खुशबू का यही आया था, बट खुशबू आपने कमेंट तो नहीं किया था, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल ये रहा, इसका आंसर फटाफट जल्दी से बता दो। इसको तो देखकर ही भस्म कर सकते हैं, पांच सेकंड का सवाल है ये। सर अच्छी बात है, एग्जाम में एक दूसरे का देख नहीं सकते वरना सारे क्वेश्चन, तो यहां भी क्यों देख रहे हो यार, एक दूसरे का नहीं देखना है, आपका जो आंसर आ रहा है वो बताओ। The boat P and Q start toward each other from two place 780 kilometer apart. Speed of P and Q in still water is 15 and 11 kilometer per hour respectively. If P proceed down and Q up, then will कब मिलेंगे, दोनों का मिलन कब होगा? ऑप्शन नंबर टू थर्टी, बट फिफ्टीन बोल रहे हैं, पंकज तो बोल रहे फिफ्टीन होगा, आराध्या बोल रहे टू होगा। देखो दोस्तों ऐसे सवालों को कैसे करना है, इसमें कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है, आप डायरेक्टली आंसर करेंगे सर 780 और इसको डिवाइड कर दो 15 प्लस 16, 15 में 16 को ऐड किया 26 से, ये आपका आंसर हो जाएगा। तेरह दूना छब्बीस, तेरह छः अठहत्तर और दो से कैंसिल किया तीस इज द करेक्ट आंसर। कोई दिमाग नहीं लगाना है। कभी बोट एंड स्ट्रीम में आप एक बोट चल रही है अप स्ट्रीम में और एक चल रही है डाउन स्ट्रीम में, स्पीड ऑफ करंट जीरो हो जाएगा। कैसे? देखो जैसे आप अगर बोट चलाएंगे, ठीक है, आपकी बोट इधर से जा रही है सपोज, ये जा रही है डाउन स्ट्रीम में, डाउन स्ट्रीम में हो जाएगा speed of boat plus speed of current, ठीक। इधर से जो बोट चल रही है वो चल रही होगी अप स्ट्रीम में, ये अगर अप स्ट्रीम में जा रही है तो स्पीड हो जाएगा speed of boat minus speed of current. अब दोनों एक दूसरे की तरफ जा रहे हैं, दोनों एक दूसरे से मिलना चाहते हैं, तो इनका जो रिलेटिव स्पीड होगा वो प्लस हो जाएगा। तो दोनों को अगर प्लस करोगे ना मेरे भाई तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, प्लस माइनस बचेगा क्या, speed of boat, speed of boat. मतलब अगर 780 किलोमीटर कवर करनी है तो दोनों बोट की स्पीड को ऐड कर दो, that is your relative speed, और ये आपका टोटल डिस्टेंस और ये आपका टोटल टाइम। टू को 60 से डिवाइड किया 30 घंटे, ठीक है। अगली बार अगर एग्जाम में ऐसा सवाल आ जाता है, कुछ दिमाग नहीं लगाना, डायरेक्ट सवाल कर देना कि भाई दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो पकड़ लो और उसके बाद देख लो कि दोनों बोट की स्पीड का सम कितना हो रहा है, डिवाइड करो, टाइम आपके सामने है, ठीक है। अगला सवाल ये रहा दोस्तों, इस सवाल का आंसर बताएंगे। सिंपल इंटरेस्ट का एकदम सिंपल सा सवाल है, आंखों ही आंखों में इस सवाल को भस्म कर देना है। The first simple interest on a certain sum of money for 8 year at 5% per annum is half of the other simple interest on rupees 8,000 for 5 year at 4% per annum. Find the sum placed on first simple interest. क्या होगा आंसर? ओरली बनाना है यार इस सवाल को तो, ठीक है सर। देखो ऐसा है कि आठ हजार रुपये पर पाँच साल का चार परसेंट से जो इंटरेस्ट बनेगा वो कितना बनेगा, एक साल का चार परसेंट, पाँच साल का बीस परसेंट, और आठ हजार का बीस परसेंट अगर आप निकालते हैं तो ये बन जाएगा सोलह सौ, सोलह सौ बन जाएगा, सिक्सटीन हंड्रेड ये बन गया अपने पास। अब सिक्सटीन हंड्रेड का आधा करोगे तो ये बनेगा आठ सौ रुपये का इंटरेस्ट। आठ सौ रुपये का इंटरेस्ट का बन रहा है सर आठ साल का पाँच परसेंट के हिसाब से, तो आप डायरेक्ट बोलेंगे सर चालीस परसेंट का जो वैल्यू होगा वो आठ सौ रुपये हो जाएगा। आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट का वैल्यू, तो दो से डिवाइड कर दो, ट्वेंटी परसेंट का वैल्यू जो होगा वो चार सौ होगा। हंड्रेड परसेंट निकालना है, पाँच का मल्टीप्लाई कर दो, पाँच का मल्टीप्लाई किया, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू जो होगा दो हज़ार हो जाएगा। क्या आप इस सवाल को समझ पाए हैं? ओरली हमने किया है तो क्लियर हुआ है? देखो सिंपल सी बात है, अगर चार परसेंट के हिसाब से पांच साल का इंटरेस्ट निकालेंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी परसेंट, एट थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट सिक्सटीन हंड्रेड होगा। मतलब यहां पर हमको सोलह सौ रुपये इंटरेस्ट मिलेगा, बट इसका आधा पहले वाले केस में मिलेगा, सोलह सौ का आधा आठ सौ रुपये। सर पहले वाले केस में रुपीस में इंटरेस्ट बन रहा है आठ सौ रुपये, परसेंटेज में कितना बनेगा? आठ साल का पांच परसेंट से अगर आप कैलकुलेट करेंगे, एक साल का पांच परसेंट, आठ साल का चालीस परसेंट, तो परसेंटेज में चालीस होगा। अब चालीस परसेंट का वैल्यू आठ सौ और अगर आप हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालेंगे that will be your principal, तो ये आपका प्रिंसिपल हो जाएगा। प्रिंसिपल हंड्रेड परसेंट का वैल्यू दो हजार। सवाल खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा इस सवाल का आंसर? टाइम एंड वर्क, समय एवं कार्य। A is 50% as efficient as B. C does half the work done by A and B together. If C alone does the work in 20 days, तीनों मिलकर कितने टाइम में काम को खत्म करेंगे? तीनों अगर मिलकर काम करते हैं तो कितने टाइम में काम जो है वो खत्म हो जाएगा? ए का एफिशिएंसी बी की एफिशिएंसी का 50% है सर, ठीक है, और सी का जो एफिशिएंसी है वो ए और बी की एफिशिएंसी का आधा है, आधा काम कर रहा है, ठीक है। सी अकेला अगर 20 दिनों में काम करता है तो ए बी सी कितने दिनों में काम करता है ये आपको बताना है। अनुप्रिया का आंसर 2000, अच्छा लास्ट क्वेश्चन का है वो तो इसका आंसर अभी तक नहीं आया। अच्छा ट्राई करके बताएंगे। बाकी जो बच्चे ऐसे हैं, ठीक है, जिन्होंने arithmetic नहीं पढ़ा है, जिनको दिक्कत आ रही है, कौन कौन ऐसे हैं, एक बार कमेंट करके बताएंगे कितने ऐसे बालक हैं जिनको arithmetic में प्रॉब्लम होती है, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, इवन अभी जो सवाल कर रहे हैं इसमें भी दिक्कत आ रही है। एक बार फटाफट जल्दी से कमेंट करेंगे। बाकी जिनके आंसर आ रहे हैं वो तो पता चल ही रहा है। सीमा का आंसर आ चुका है, डिम्पल का आंसर आ चुका है, गोल्डी, पूजा, नेहा, वेरी गुड, उज्जवल, शानदार। चलिए आ जाइए दोस्तों देखते हैं, लेट्स सी। पहला लाइन क्या बोला है, ए का एफिशिएंसी बी का 50% है। 50% होने का मतलब क्या हो जाएगा, अगर बी 100% काम करेगा तो ए 50% काम करेगा। दैट मीन्स आप रेशियो डायरेक्ट लिख सकते हैं, एक और दो का रेशियो होगा। ये ए और बी काम करते हैं, सी जो है इनका आधा काम करेगा। अब देखो दो और एक तीन का आधा करोगे तो डेढ़ हो जाएगा, डेसिमल टाइम लगेगा। तो एक काम करते सर, इसमें दो का मल्टीप्लाई कर दो, रेशियो में तो किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो हमने बोला ए अगर एक दिन में दो यूनिट काम करता है तो बी करेगा चार, मतलब ए और बी दोनों मिलकर एक दिन में छह यूनिट काम करते हैं तो सी करेगा छह का आधा तीन यूनिट काम। क्या बोल सकते हैं, कर सकते हैं ना। ए और बी का रेशियो निकाला, वन टू का था बट मैंने उसमें टू का मल्टीप्लाई कर दिया, क्यों, ताकि हम टू से डिवाइड करें डेसिमल में ना आए। तो चार और दो छह यूनिट काम ए और बी मिलकर करते हैं, उसका आधा तीन यूनिट काम सी अकेला करेगा, खत्म। अब देखो क्या बोला गया है, सी अगर एक दिन में तीन यूनिट काम करता है तो सी बीस दिनों में पूरा काम कंप्लीट करेगा। टोटल वर्क कितना हो जाएगा, एक दिन में तीन, बीस दिन में साठ, टोटल वर्क साठ हो गया। अब ये टोटल काम तीनों मिलकर करेंगे, तीनों मिलकर करेंगे, चार और दो छह और तीन नौ, ट्वेंटी से कैंसिल, थ्री से कैंसिल करो ट्वेंटी, थ्री से कैंसिल किया three, twenty by three, option number one. Option one सवाल का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आत्मा अंबर का कहना है, पंकज का कहना है, रेनू का कहना है कि सर दिक्कत है। चलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स की दिक्कत है ना। तो दोस्तों एक बात ध्यान से सुनना, अभी तो ये ट्रायल है, मतलब है ना, जैसे हम लोग क्रिकेट खेलते हैं तो ट्रायल बॉल डालते हैं ना, ये वैसे ही ट्रायल एक कि जो सवाल एग्जामिनेशन में बार बार पूछे जाते हैं वो सवाल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। प्लस साथ में ये भी दिखेगा हम लोगों की तैयारी कितनी है। एक बार ये top 100 सीरीज कंप्लीट होगा उसके बाद हम लोग चैप्टर वाइज पढ़ना स्टार्ट करेंगे। एक एक चैप्टर को बेसिक से पढ़ेंगे, उसके सारे कॉन्सेप्ट को पढ़कर आगे बढ़ेंगे तो आपकी चीजें क्लियर होगी। बट तब तक आप लोगों को चीजों को समझना है, arithmetic को देखना है कि arithmetic में कैसे सवालों को डील किया जाता है, क्योंकि अप्रोच बहुत इंपॉर्टेंट होती है। arithmetic आना इंपॉर्टेंट नहीं, उसकी अप्रोच क्या होना चाहिए पर्टिकुलर सवाल को बनाने की, ये आपको आना चाहिए। अगर ये आपको आ गया ना कि अप्रोच क्या होना चाहिए, डेफिनेटली आप कम टाइम में सवाल को सॉल्व कर देंगे। जैसे टाइम एंड वर्क का ये सवाल करने का और भी तरीका है, ऐसा नहीं कि केवल एक ही तरीका है, बट इस तरीके से करेंगे तो आई थिंक दो लाइन में आंसर, एक लाइन ये रही, दूसरी लाइन में आपका आंसर आ जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों ये रहा आपके सामने, फटाफट देखो और बताओ क्या होगा इसका आंसर। ए कंप्लीट करता है बारह दिनों में, बी कंप्लीट करता है पंद्रह दिनों में, सी कंप्लीट करता है तीस दिनों में। तीनों ने काम करना शुरू किया, ए ने पहले दिन काम किया और अल्टरनेट काम करना स्टार्ट कर दिया। तो सवाल में पूछा गया आखिरी दिन कौन काम करेगा और कितने घंटे काम करेगा अगर सभी बारह घंटे एक दिन में काम करते हैं तो। प्यारा क्वेश्चन है ना, सभी एक दिन में बारह घंटे अगर काम करते हैं तो आखिरी दिन कौन काम करेगा और कितने घंटे काम करेगा ये आपको बताना है। लेट्स सी, देखते हैं किसका आंसर सबसे पहले सबसे तेज आता है। ऑप्शन नंबर फोर आराध्या के है। सर क्वेश्चन कैसे समझे? क्वेश्चन पढ़कर समझो, ठीक है अंबर, क्वेश्चन को समझने के लिए पढ़ो इसको। देखो कई बार ऐसा होता है कि इंग्लिश में समझ में नहीं आता तो हिंदी में पढ़ लो, हिंदी में समझ में नहीं आता तो इंग्लिश में पढ़ लो। आपको दोनों लैंग्वेज कंफर्ट होना चाहिए। अगर लैंग्वेज क्लियर है तो आप पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन को समझ सकते हैं, आंसर बता सकते हैं। ठीक है, वेरी गुड, बहुत शानदार। कौन था ये प्राणी जिसको याद था कि सर ये क्वेश्चन हम लोगों ने सक्सेस बेच में देखा है? श्याम, वेरी गुड श्याम, क्या बात है, मेमोरी बहुत तेज है आपकी। यस, हमने सक्सेस बेस में भी एक क्वेश्चन देखा है, इस टाइप के सवाल को देखे थे कि अल्टरनेट वाले सवालों को किस तरीके से डील करना है। देखो दोस्तों बहुत सिंपल सी बात है, ए किसी काम को बारह दिनों में करता है, ए बारह दिनों में करता है, बी उसी काम को, बी उसी काम को पंद्रह दिनों में करता है और सी उसी काम को तीस दिनों में करता है। सबसे पहला काम रहता है कि सर एलसीएम ले लेते हैं तीनों का, तीनों का एलसीएम जो बनेगा वो साठ हो जाएगा। साठ को जब डिवाइड किया दोस्तों तो ये बनेगा पांच, ये बनेगा चार और ये बनेगा दो। सर ये पांच चार दो क्या आ गया है? ये दोस्तों एफिशिएंसी है। एफिशिएंसी का मतलब ए एक दिन में पांच यूनिट काम करेगा, बी एक दिन में चार यूनिट काम करेगा और सी एक दिन में दो यूनिट काम करेगा। सर ये अल्टरनेट काम करेंगे। अल्टरनेट का मतलब क्या होगा? अल्टरनेट का मतलब ये होगा कि सर फर्स्ट डे ए काम करेगा पहले दिन, सेकंड डे बी काम करेगा एंड थर्ड डे सी काम करेगा।
अल्टरनेट डे पर काम करेंगे तो पहले दिन अगर ए ने काम किया, दूसरे दिन बी ने, तीसरे दिन सी ने, तो ऐसे तीन दिनों में पाँच चार नौ दो ग्यारह यूनिट काम हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं सर तीन दिनों में, तीन दिनों में ग्यारह यूनिट काम जो है वो खत्म हो चुका है, पर सर हमको तो साठ यूनिट करना है। तो एक काम करो, यहाँ पर छह का मल्टीप्लाई कर दे। सर, आप छह का मल्टीप्लाई करोगे ग्यारह छह छाछठ, सिक्सटी सिक्स यूनिट हो जाएगा, जो कि ज्यादा हो जाएगा, अपने को छाछठ नहीं करना, तो अपन पांच से मल्टीप्लाई करते हैं। पांच से मल्टीप्लाई किया दोस्तों कितना मिल जाएगा, पंद्रह दिन, और पंद्रह दिन में कितना काम हो जाएगा, पचपन यूनिट काम हो जाएगा। यहां तक तो सभी को क्लियर हो गया होगा। अब देखो आपकी जो साइकिल स्टार्ट हुई थी एक दो तीन, मतलब तीन के बाद फिर रिपीट होगी, फिर रिपीट होगी, तो पंद्रह पे जाकर आपकी पांच साइकिल कंप्लीट हो जाएगी एबीसी से काम कराने की। अब सोलहवां दिन जो आएगा वहां पर वापस ए काम करना स्टार्ट करेगा, तो सोलहवें दिन में ए काम करेगा। सिक्सटींथ डे पर कौन काम करेगा सर, ए काम करेगा। और ए अगर एक दिन काम करता है तो पांच यूनिट काम कर देगा, मतलब ए सोलहवें दिन पूरा काम करेगा तो ये पांच यूनिट काम करेगा, क्योंकि ए का एफिशिएंसी पांच का है। तो यहां पर हम बोल सकते हैं सर सोलह दिनों में पंद्रह और एक सोलहवें दिन में सोलह दिनों में टोटल साठ यूनिट काम खत्म हो चुका है। तो लास्ट डे किसने काम किया सर, लास्ट डे ए ने काम किया, आखिरी दिन ए ने काम किया। ये आंसर नहीं, ये आंसर नहीं, ये आंसर नहीं, ये दो में से एक आंसर है। अब ए ने कितने घंटे काम किया सर, ए एक दिन में बारह घंटे काम करता है और ये पूरे दिन काम किया है। ए अगर पांच यूनिट काम करता है, ए पांच यूनिट काम करेगा तो पूरे दिन काम करेगा, और पूरे दिन में केवल वो बारह ही घंटे काम करता है, ये आपको दिया गया है। इसका मतलब ए ने बारह घंटे काम किया और आखिरी में काम को खत्म किया है। ऑप्शन नंबर फोर्थ। क्या आप सभी को ये सवाल क्लियर है? क्लियर है? आ, लोकेंद्र का कहना है, एक बात बताओ यार, बफरिंग हो रही है क्या? क्योंकि यहाँ पर मैं देख रहा हूँ ना, अपने मोबाइल पे मैंने आ, स्टार्ट कर रखा है, मोबाइल पे एकदम क्लियर चल रहा है क्लास, इवन नहीं कोई दिक्कत आ रही है, नहीं कोई परेशानी आ रही है, बट दो तीन कमेंट ऐसे आ चुके हैं कि सर बफर हो रहा है। तो भाई बफर आपके नेटवर्क की वजह से हो रहा होगा, आपका नेटवर्क स्ट्रांग नहीं है इसलिए बफर कर रहा होगा, और ज़्यादा ही बफर अगर करता है तो क्वालिटी को कम कर लो, ठीक है सर। इसी चैप्टर से डर लगता है थोड़ा सा, खत्म हो जाएगा डर, बहुत जल्दी खत्म करेंगे, सारे चैप्टर के डर आपके खत्म हो जाएंगे जब सिस्टमेटिक तरीके से हम लोग पढ़ेंगे। बस आपका काम सिंपल है, रेगुलर क्लास अटेंड करो, प्रैक्टिस करो, ठीक है। अगला सवाल, next question, mixture and alligation से। इस सवाल का आंसर बताओ, देखते कौन कौन इसका आंसर बताता है। क्या बोला गया है, a vessel contain 500 litre of mixture of milk and water mixed in the ratio three to two respectively. X liter of mixture is taken out, X liter mixture आपने निकाला from the vessel and replaced with 40 liter of water. So the ratio of milk to water in the vessel becomes six is to five respectively. Find the value of X. X का वैल्यू क्या है ये आपको बताना है।
X का वैल्यू क्या होगा ये आपको बताना है। सचिन सर बोल रहे कि वो पूरा मन लगा के पढ़ रहे। देखो हंड्रेड सीमा का सबसे तेजी से आंसर आया है। ओके आ जाइए दोस्तों, बनाते हैं सवाल को। देखो कैसे बनाना है सवाल को, सिंपल तरीका समझते हैं और जो सवाल में बोला उसी लैंग्वेज के साथ बनाते हैं। एक कंटेनर जिसमें 500 लीटर मिक्सचर था मिल्क एंड वाटर का, रेशियो कितना है तीन और दो का, टोटल क्वांटिटी कितनी है 500। आप लोगों ने पहली फुर्सत में ये 500 को तीन और दो के रेशियो में ब्रेक किया होगा ना, किया है 300 और 200, क्योंकि हमसे रहा नहीं जाता ना, सिंपल कैलकुलेशन करके छोड़ देते हैं कि सर अगर 500 है तो 300 मिल्क होगा, 200 वाटर है। ये करना नहीं था आपको, ठीक है। क्या करना था सर, देखो अगर आपके पास रेशियो तीन और दो का था तो आपको इसमें से एक लीटर निकालना था। अब दोस्तों मिक्सचर में से अगर मैंने मिक्सचर निकाला, ठीक है, आपके पास एक कंटेनर में मिक्सचर है, उसमें से थोड़ा सा मिक्सचर निकाल दिया तो रेशियो तो सेम रहेगा सर, तो रेशियो आपका तीन और दो ही रहेगा, ठीक है। मैंने क्या किया, एक्स लीटर अगर मिक्सचर निकाला तो रेशियो तीन और दो का ही रहेगा, ठीक है। चलो अब इसके बाद क्या किया सर, इसके बाद बोला कि 40 लीटर पानी मिला दो। 40 लीटर पानी मिलाएंगे मतलब यहाँ पर 40 लीटर पानी मिला देंगे, 40 लीटर वाटर मिलाया तो रेशियो छह और पांच का बन गया। अब दोस्तों बात सिंपल सी है कि अगर हम लोगों ने पानी को मिलाया है तो मिल्क सेम होना चाहिए, मिल्क सेम होना चाहिए, बस सेम कर दो। सेम करने के लिए सर यहाँ पर दो का मल्टीप्लाई कर देंगे, दो का मल्टीप्लाई किया तो ये बन जाएगा छः और दो का मल्टीप्लाई कर दिया ये बन जाएगा चार। ये तो छः और पाँच ऑलरेडी है, ठीक है। अब देखो मिल्क छः था, छः ही है, वाटर चार से पाँच हो गया, मतलब एक यूनिट इंक्रीज हुआ जिसका वैल्यू चालीस होगा। तो हम बोल देते हैं सर एक यूनिट का जो वैल्यू बनेगा वो चालीस लीटर बनेगा। सवाल खत्म हो गया, दिख रहा है आप लोगों को? अरे भाई खत्म हो चुका है सवाल। एक यूनिट का वैल्यू चालीस है तो छः और चार दस यूनिट का वैल्यू कितना होगा, एक का वैल्यू चालीस, छः और चार दस यूनिट का वैल्यू जो बनेगा वो चार सौ लीटर रहेगा। अब दोस्तों देखो स्टार्टिंग में आपके पास पाँच सौ था, आपने एक्स निकाला बचा चार सौ, तो बताओ एक्स कितना है। अब बोलेंगे सर पाँच सौ था, पाँच सौ से चार सौ हो गया, एक्स का वैल्यू हंड्रेड हो गया, हमने हंड्रेड लीटर निकाला होगा। Option number two is the correct answer. Clear? Hundred यहां पर हमारा क्या हो जाएगा, एकदम सही उत्तर हो जाएगा। क्या सभी को ये बात समझ में आई? देखो मिक्सचर को ना कभी भी करना है, मिक्सचर के सवालों को अगर आप बनाना चाहते हो तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। ये कंटेनर में मिल्क एंड वाटर है, अगर कुछ मिक्सचर निकाला तो रेशियो चेंज होगा या नहीं होगा, कुछ मिक्सचर ऐड किया तो रेशियो चेंज होगा नहीं होगा। दो अलग अलग मिक्सचर है, दो अलग अलग रेशियो है, दोनों को ऐड करेंगे तो फाइनल रेशियो क्या बनेगा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपके क्लियर है तो मिक्सचर में कभी भी कोई भी चैलेंज नहीं होगा। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो अननेसेसरी कैलकुलेशन हम लोग करते रहेंगे, करते रहेंगे और टाइम लगता रहेगा और लगता रहेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला सवाल दोस्तों ये रहा आप सभी के सामने।
और इस सवाल का आंसर क्या बनने वाला है? What is the correct answer of this सवाल? एक्स मंकी है सर, अच्छा ठीक है। A container contain 80 litre of diesel, मतलब एक कंटेनर में 80 लीटर डीजल है। From this container 20 litres of diesel was taken out and replaced by water. आपने 20 लीटर निकाला और उसकी जगह पानी डाल दिया। और this process repeated one more time. How much diesel is now contain by the container? अब कंटेनर में डीजल कितना है? 10 सेकंड का सवाल है ये, मासूम सा सवाल। कितने सेकंड का है सर? 10 सेकंड में आप इस सवाल को कंप्लीट कर सकते थे, बट 45 तनु का सबसे पहला आंसर आया। लेट्स सी देखते क्या तनु का आंसर करेक्ट है। देखो आपके पास 80 लीटर था क्या डीजल, 20 निकाल दिया, 20 निकाल दिया और फिर 20 वापस ऐड कर दिया इन फॉर्म ऑफ वाटर, तो 20 वापस ऐड करने पर टोटल 80 हो गया। भाई 80 में से 20 निकाला, फिर पानी मिला दिया, टोटल तो 80 हो गया। तो ये ऊपर डीजल रहेगा, नीचे टोटल रहेगा, डीजल अपॉन टोटल। और यही प्रोसेस को एक और बार रिपीट किया, पावर टू कर दो। और स्टार्टिंग में आपके पास कितना था सर? 80 था, 80 लिख दो, काम खत्म। टोटल क्वांटिटी 80 लीटर थी, 80 लीटर सॉल्व कर दो इसको, ये बन जाएगा साठ बट्टा अस्सी की पावर टू। साठ बट्टा अस्सी की पावर टू का मतलब सिक्सटी बाई एटी का वैल्यू कितना होता है? तीन बट्टे चार, तीन बट्टे चार का स्क्वायर करेंगे nine by sixteen into eighty, सोलह पंजे अस्सी, नौ पंजे पैंतालीस, सवाल खत्म। ऑप्शन नंबर टू सवाल का एकदम सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, मेंसुरेशन का आसान सवाल है। मेंसुरेशन का इस प्यारे से सवाल का आंसर क्या होगा? क्या बोला गया है सवाल में? The perimeter of square is 72 centimetre, if the radius of circle is 4 centimetre less than side of that square, what is the area of circle? Mensuration का बेसिक क्लियर है, सवाल देखकर उड़ जाएगा। ठीक है, देखो सौरभ ने सबसे तेजी से आंसर किया, सीमा, सुनील, समझ रहा हूं क्यों आपके आंसर बहुत तेजी से आ रहे हैं। आराध्या, उज्जवल, पूजा, बैंकर्स, महरुख, आप सभी के आंसर एकदम स्पीड के साथ निकले हैं। ठीक है, तो यहां पर देखा जाए सर पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर कितना है? 72 है। ठीक है, पेरीमीटर कितना है? 72 है। और 72 अगर स्क्वायर का पेरीमीटर होता है सर, तो 72 को 4 से डिवाइड कर दो, साइड मिल जाएगा। साइड कितना मिल जाएगा? 18 मिल जाएगा। 18 सेंटीमीटर स्क्वायर का साइड है और इसमें से अगर 4 कम कर दिया जाए तो 14 सेंटीमीटर रेडियस ऑफ सर्कल हो जाएगी। एरिया जो होता है वो होता है बाईस बट्टे सात pi r square, fourteen into fourteen. सात से कैंसिल किया दो, मल्टीप्लाई किया 616। Option number fifth, option fifth is the correct answer of this सवाल। ऑप्शन फिफ्थ यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। हाँ उज्जवल, इसीलिए मैंने बोला कि समझ रहा हूँ कि आप लोगों के आंसर इतने फास्ट कैसे आ गए। ठीक है, 616 यहाँ पर आपका एकदम सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल दोस्तों, पार्टनरशिप का क्वेश्चन है, देखकर बताएंगे क्या होगा answer. Raja Babu and Nandu enter into a partnership with capital in the ratio five is to six. At the end of four month Raja Babu withdraw, मतलब चार महीने के बाद राजा बाबू ने विड्रॉ कर लिया। राजा बाबू ये कुछ भी कर सकते हो। अगर इनका total profit five is to nine है तो नंदू का कैपिटल कितने टाइम के लिए यूज किया गया है। विकास का कहना है मेरे क्वांट में नंबर ही इंक्रीज नहीं हो रहे हैं, क्या करूं, मॉक में भी कम स्कोर हो रहा है, लेस देन टेन। विकास जो स्कोर नहीं हो रहा है मतलब जितने सवाल आपसे नहीं बन रहे उसका एनालिसिस अच्छे से करो। देखो अगर क्वांट को स्ट्रॉन्ग करना है, नंबर बढ़ाना है, पहला काम तो कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो पहले वहां पर फोकस करना है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, स्ट्रांग है, तो फिर आप आगे बढ़ेंगे और मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट। अब मॉक टेस्ट में अगर स्कोर कम है तो एनालिसिस करो कि स्कोर कम क्यों है, कोई सा सवाल अगर नहीं बना तो क्यों नहीं बना, कोई सा सवाल में अगर आपका आंसर लेट आ रहा है तो लेट क्यों आ रहा है, इसका रीजन ढूंढ लो, काम हो जाएगा। ठीक है, चलो राजा बाबू ने इन्वेस्ट किया पांच और छह के रेशियो में। राजा बाबू ने केवल चार महीने के लिए लगाया, बट नंदू ने एक्स मंथ के लिए लगाया, तो रेशियो पांच और नौ का बन गया। पांच से पांच कैंसिल हो गया, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, दो से कैंसिल किया दो, तो एक्स का वैल्यू तीन दूना छः हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल अगेन पार्टनरशिप का क्वेश्चन है। P Q R invest twenty eight, thirty five, forty, two hundred rupees respectively. P is a working partner and get twenty five percent of total profit. P अगर वर्किंग पार्टनर है और टोटल प्रॉफिट का ट्वेंटी फाइव परसेंट वो बचा लेता है। If Q get five thousand rupees, अगर क्यू को मिलते पांच हजार रुपए, तो share of P and R कितना होगा? पी एंड आर का शेयर क्या होने वाला है? What is this share of P and R? Let's see, आ जाइए। देखो पी क्यू आर की दोस्तों अगर बात की जाए, that is P Q R, ratio निकाल दें हम लोग, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस एंड सात छः बयालीस, ये इनके कैपिटल का रेशियो है। और जो कैपिटल का रेशियो होता है ना, उसी रेशियो में प्रॉफिट को डिवाइड किया जाता है। बट तकलीफ क्या है सर? तकलीफ ये है कि एक पार्टनर जो वर्किंग है वो पी है, उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट अपने को देना है। तो प्रॉफिट में से, ये प्रॉफिट की बात करते हैं, ट्वेंटी फाइव निकाल कर पी को दे दिया। दोस्तों अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट निकाल कर पी को दे दिया तो बचा कितना है? सेवेंटी फाइव। अगर टोटल प्रॉफिट हंड्रेड रहता है तो बचा सेवेंटी फाइव परसेंट है। अब जो सेवेंटी फाइव परसेंट बचा है इसको इस रेशियो में ब्रेक करना है। छः चार दस पंद्रह, पंद्रह यूनिट का वैल्यू सेवेंटी फाइव, एक यूनिट का वैल्यू पाँच परसेंट। और अगर एक यूनिट का वैल्यू पाँच परसेंट होगा तो इसको मिलेगा बीस परसेंट, इसको मिलेगा पच्चीस परसेंट और इसको मिलेगा तीस परसेंट। ऐसा ही मिलेगा।
मतलब ये तो कैपिटल के रेशियो में प्रॉफिट डिवाइड हो रहा है 75% और 25 पहले ही हमने पी को दे दिया था। इस तरीके से अगर आप देखोगे तो पी को टोटल मिलेगा 45, क्यू को मिलेगा 25 और आर को मिलेगा 30। रेशियो निकाला, रेशियो निकाल सकते हैं, ठीक है निकाल दो, पाँच नम पैंतालीस, पच्चम पच्चीस, पाँच सिंह तीस, ये बन गया। 9 और 6 15 5 20, टोटल 20 यूनिट हमारे अकॉर्डिंग बन रहा है, बट सवाल के अकॉर्डिंग 5000 बनता है। 20 यूनिट का वैल्यू 5000, तो एक यूनिट का वैल्यू 250 बन गया। अब एक यूनिट का वैल्यू 250 है, आपसे पूछा P and R, P and R कौन सा है, 9 और 6 15 यूनिट का वैल्यू, 15 यूनिट का वैल्यू हो जाएगा पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पंद्रह दूना तीस, तीन हजार सात सौ पचास, तीन हजार सात सौ पचास रुपये आ रहा है। यार यहाँ पर आंसर नन ऑफ दिस होगा, यहाँ पर ऑप्शन में मेरे ख्याल से गलती हुआ है, क्योंकि अगर टोटल प्रॉफिट 5000 रुपये है तो पी और आर इतने क्रांतिकारी तो नहीं हो सकते कि उनको 20, 18, 15 और 16 मिल जाए, हो ही नहीं सकता। सर टोटल प्रॉफिट अगर 5000 है तो आंसर उससे कम ही होगा, और उससे कम होगा तो हमारा आंसर जो होगा नन ऑफ दिस होगा। None of this is the right answer of this सवाल। सवाल गलत नहीं है, ऑप्शन गलत है मेरे दोस्त, सवाल एकदम सही है, ऑप्शंस यहाँ पर गलत है। इस सवाल में आपको बताना है आंसर क्या होगा। सवाल टोटली यहाँ पर लैंग्वेज के ऊपर बेस्ड है। सवाल में दिया गया है two friends Raj and Kajal had some chocolate each, one of them had 10 more chocolate than the other. The chocolate with Raj was 40% of total chocolate with them. How many chocolate did each have? कितनी चॉकलेट किसके पास है ये आपको बताना है। राज और काजल दो दोस्त थे, एक के पास दूसरे से 10 चॉकलेट ज्यादा है, और बोला गया है राज के पास टोटल नंबर ऑफ चॉकलेट का 40% है, तो हर एक के पास कितनी चॉकलेट होगी, राज के पास कितनी चॉकलेट है एंड काजल के पास कितनी चॉकलेट है। रिशु का कहना है क्वेश्चन मार्क। चलिए आज, अरे भाई सिंपल सा सवाल था। देखो यहाँ पर अगर राज और काजल दो प्राणी हैं यहाँ पर, ठीक है ठीक है, राज है और काजल है, आप किसी एक के पास नंबर ऑफ चॉकलेट एज्यूम कर लो। राज के पास सर ए चॉकलेट है तो काजल के पास ए प्लस टेन रख लेते हैं, या राज के पास अगर ए प्लस टेन एज्यूम करना चाहते हो तो काजल के पास ए कर लो, आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अब इसके बाद उसने बोला है कि इनके पास जो टोटल चॉकलेट है वो बनेगी टू ए प्लस टेन, वो क्या है सर फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट का मतलब टू बाय फिफ्थ हो जाता है, two by fifth of chocolate with Raj. Raj के पास कितनी चॉकलेट है? राज के पास ए चॉकलेट है सर। मल्टीप्लाई किया, four A plus twenty equal to five A बन जाएगा और ए का वैल्यू ट्वेंटी हो जाएगा। दोस्तों अगर ए का वैल्यू बीस हो गया है, मतलब राज के पास कितनी चॉकलेट है बीस है, या काजल की जगह सिमरन होना चाहिए था, ए की वैल्यू बीस है तो ए प्लस टेन की वैल्यू थर्टी हो जाएगी एंड ट्वेंटी एंड थर्टी इस सवाल का सही आंसर हो जाएगा। Option number one is the correct answer. मतलब देखो यार सवाल में कुछ नहीं था, केवल आपको लैंग्वेज ठीक से पढ़नी थी, लैंग्वेज क्लियर है, सवाल आपका सेकंड्स में कंप्लीट हो जाता है, ठीक है।
Sir Raj was forty percent, अरे फोर्टी परसेंट ओनली नहीं बोला है मेरे भाई। श्रुति ध्यान से पढ़ो सवाल को। The chocolate with Raj was forty percent of total chocolate with them. The chocolate with Raj was forty percent of total chocolate with them, ये बोला गया है। ठीक है, तो श्रुति ध्यान से ना, लैंग्वेज को ठीक से पढ़ना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल ये रहा और इसका उत्तर बताओ क्या बनेगा। ये तो यार मामूली सा सवाल है, मतलब देख कर ही इस सवाल को उड़ा सकते हो। A student has to obtain 40% of total marks to pass। मतलब एक बालक चाहता है कि 40% मिल जाए और वो पास हो जाए, बट उसके नंबर कितने आए? He got 180 marks and pass by 20 marks। उसके 180 नंबर आए और वो 20 नंबर से पास हो जाता है। तो मैक्सिमम मार्क कितने होंगे? मैक्सिमम मार्क्स आपको यहाँ पर बताना है। श्रुति का इस बार सबसे तेजी से आंसर आया है 400। ओके, 400, 400, 4, मतलब ये सवाल तो एक लाइन का है, मतलब रीड करने में भी मेरे ख्याल से ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। कई बार आपने देखा होगा ये सवाल, मॉक टेस्ट लगाए होंगे तो देखा होगा, अगर आपने प्रीवियस ईयर एग्जाम दिए होंगे तो वहां भी ऐसा सवाल देखा होगा। एक लाइन में आंसर बनता है कि सर 40% लाना था, पास हो जाता, बट उसके नंबर आए 180 और वो कितने नंबर से, 180 marks and pass by 20 marks, मतलब 20 नंबर ज्यादा आ गए उसके, तो इसमें से 20 नंबर कम कर देते सर। पासिंग से उसके 20 नंबर ज्यादा है तो 20 कम करके उसको क्या कर देते, पासिंग मार्क्स बना देते हैं, और ये बन गया, सवाल खत्म हो गया। 1% का वैल्यू 4 हो गया, 100% का वैल्यू टोटल मार्क्स पूछा है 400। ऑप्शन नंबर 2 सवाल का एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल ये रहा, राहुल ने 35% अपनी मंथली इनकम खाने पे खर्च कर दिए, 20% कन्वीनियंस पे खर्च कर दिए एंड 60% ऑफ रिमेनिंग ये बचा लेता है। अब इस बार आपको मंथली सैलरी भी दे रखा है, how much money does he save every month, month में उसकी सेविंग कितनी होती है ये आपको बताना है। हेलो रुचि, अब इस सवाल का आंसर सबसे पहले कौन देने वाला है? रिमेनिंग वाला एक सवाल आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है, जहां पर आप लोगों को रिमेनिंग के बारे में पूछा जा सकता है या ये भी पूछा जा सकता है कि उसकी मंथली इनकम कितनी होगी। 13200, बहुत ज़्यादा इनकम नहीं बता रहे हो आप लोग, ऑप्शन में भी नहीं दिख रहा है ये तो। चलिए आ जाइए, देखते हैं क्या बोला गया है। मंथली इनकम अपने को दे रखी है 22,000। अरे मेरे को ये बताओ, आप लोगों का आंसर जो आ रहा है क्रांतिकारी बालकों, 22,000 तो उसका इनकम है और आप बता रहे सेविंग 13,200 हो जाएगी, पॉसिबल तो नहीं लग रहा है। लेट्स सी, देखते हैं क्या होगा। देखो 22,000 इनकम है, ये लिख दिया हमने 22,000, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं इसमें, नहीं है। सर 35% उसने खर्च कर दिया, 35% खर्च कर दिया तो बचा कितना, 65%, कोई दिक्कत यहां पर भी नहीं होगी। सर 35 अगर खर्च कर दिया तो 65 बाकी होगा, ठीक है। उसके बाद उसने जो बचा है, ये बचा हुआ है, इसका 20% खर्च कर दिया। अब 20% खर्च कर दिया तो बचेगा 80%।
इतना बचा है सर, इतना पैसा बचा है, और जितना पैसा बचा है मतलब जितना पैसा बाकी है, है ना, जितना पैसा बाकी है उसका 60% वो सेव कर रहा है। अब 60% की जगह आप है ना 40 मत लिख देना, 100 में से 60 को माइनस करके 40 बाय 100 मत कर देना। अब जो वैल्यू है ना इसका 60% हम लोगों को निकालना है, दैट्स वाई आप लिखेंगे 60 बाय 100, ठीक है। आ, आपने जल्दबाजी में मेरे ख्याल से ना तो 40 बाय 100 किया होगा, क्योंकि यहाँ माइनस किया, यहाँ माइनस किया, तो यहाँ भी माइनस कर दिया, बट ऐसा नहीं करना था। आपसे बोला गया है कि अगर इतना पैसा बच रहा है तो जो बचा हुआ पैसा है उसके 60% अगर सेविंग है तो 60% का वैल्यू कितना बनेगा, आपको इसका 60% निकालना था। सॉल्व कर देते सर, 22,000 था, ठीक है, 65 को अगर 5 से कैंसिल किया तेरह बट्टा बीस हो जाएगा। वैसे इसको चार बट्टा पाँच डायरेक्टली और तीन बट्टा पाँच डायरेक्टली आप लोग लिख सकते थे। 5 से कैंसिल किया 44 हो जाएगा, forty four into thirteen into twelve आपका आंसर बनेगा 6874। 74 बन रहा है, 64 बनेगा। Okay, option number fifth is the correct answer, 64 is the right answer. तो बात समझ में आ गई? क्या आप सभी को ये सवाल क्लियर समझ में आया या नहीं आया? फास्ट बताइए, क्लियर है एकदम बात क्लियर? सर फ्रैक्शन से क्या? हाँ, ये अगर फ्रैक्शन से करते हैं ना दोस्तों, आपको पता है कि 60% का वैल्यू थ्री बाय फिफ्थ होता है, 20% का वैल्यू वन बाय फिफ्थ होता है, 35% का वैल्यू सेवन बाई ट्वेंटी होता है। तो मेरे ख्याल से आप इस सवाल को डायरेक्टली भी बना सकते हैं, मतलब ये स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ये स्टेप करेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। अच्छा एक और बात, ये जो टाइप का सवाल आपके सामने रखा गया है ना, एक सवाल 100% देखने को मिलता है एग्जामिनेशन में, बस वहां पर ना क्वेश्चन को ठीक से रीड करना, आपको दिया क्या गया है और पूछा क्या गया है। क्योंकि अगर आप एक बार गलती करते हैं, मतलब पहली बार आपने गलती कर दी, आपको पता चला आपने गलती की है, आप क्या करेंगे, अपनी गलती ढूंढेंगे। जब गलती ढूंढेंगे तो 30 सेकंड और लग जाएंगे, फिर 30 सेकंड बाद आपको गलती मिलेगी, फिर से सवाल को आप रीड करेंगे, फिर से सवाल को बनाएंगे, तो 40-50 सेकंड और लग जाएगा। मतलब एक सवाल को करने में आपका 1 से 2 मिनट तक का टाइम जा सकता है, जो कि 30-40 सेकंड में बनाया जा सकता है। तो कभी भी ऐसा सवाल आता है तो पहले ठीक से रीड करना, लैंग्वेज में क्या बोला है उसके बाद ही आगे बढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल ये रहा। A shopkeeper sell a product at profit of 20% if the product was sold at 10% loss. अगर प्रोडक्ट को 10% कम में बेचा जाता, it would have sold for rupees 80 less, 80 रुपए कम में बेचा जाता है। What was the cost price of product? Product का कॉस्ट प्राइस क्या होगा? And what will be the selling price if it is sold at profit of 15%? Cost price and selling price दोनों हम लोगों को यहाँ पर बताना है। सर जब आप सक्सेस बेस में बोले कि खड़े हो जाओ, उसके बाद बीडब्ल्यू ने मुझे ब्लॉक कर, ऐसा थोड़ी होता है, आप खड़े, आप खड़े नहीं हुए होंगे फिर ना, ठीक है। और क्या कर दिया आपके साथ, आत्मा बना दिया, कोई बात नहीं, हो जाएगा नारायण, आज आप कमेंट कर पाएंगे, डोंट वरी, ठीक है। चलो क्या है आंसर, करेक्ट आंसर क्या होगा?
अरे मासूम सा सवाल है ये तो, इसका आंसर तो आप लोग बता सकते थे देखकर ही। हाँ थोड़ा सा कैलकुलेशन है क्योंकि डेसिमल में आ रहा है तो इसको देखकर डरना नहीं, कैलकुलेशन छोटा सा है वहां पर। ओके चलिए आ जाइए, लेट्स सी देखते हैं क्या बनेगा आंसर। देखो शॉपकीपर ने प्रोडक्ट को सेल किया, मतलब अगर हम लोग कॉस्ट प्राइस एज्यूम करते हैं हंड्रेड परसेंट, सीपी एज्यूम कर लिया हंड्रेड परसेंट। अब जब बेचने की बारी है तो आप ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट में बेच रहे थे पहले, ये पहला वाला सेलिंग प्राइस था। बट अगर आपने इसको टेन परसेंट लॉस पर बेचा, मतलब सेकंड सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा नाइन्टी परसेंट, तो आपका जो प्राइस है अस्सी रुपये कम हो जाता, मतलब इन दोनों का जो डिफरेंस है वो एटी रुपीज है। सवाल खत्म। वन ट्वेंटी और नाइन्टी का डिफरेंस बनेगा थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट का value eighty rupees. You have to calculate hundred percent. So hundred percent का जो वैल्यू हो जाएगा दोस्तों eighty into hundred divide by thirty, thirty से कैंसिल किया, eight hundred by three is your cost price. Eight hundred by three कहाँ दिख रहा है, तीन दूना छः, तीन छः अठारह, मतलब सर यहाँ पर दिख रहा है ऑप्शन नंबर वन। अब अगर यहीं पर two sixty six point six seven दिख गया और कहीं दिख ही नहीं रहा है तो इसी को टिक कर दो, आपको सेलिंग प्राइस निकालने की जरूरत ही नहीं थी, ठीक है। बट अगर आप सेलिंग प्राइस निकालना चाहते हो तो निकाल लो। आठ सौ बट्टा तीन हो गया है सर ये कॉस्ट प्राइस। अब पंद्रह परसेंट प्रॉफिट में बेचना है तो एक सौ पंद्रह बट्टे हंड्रेड निकाल दो, ये आपका सेलिंग प्राइस हो जाएगा। जीरो जीरो कैंसिल हो गया, पंद्रह में मल्टीप्लाई किया बचेगा एक, नौ सौ बीस बट्टा तीन, और नौ सौ बीस को तीन से डिवाइड करोगे तीन सौ छः दशमलव छः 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 जाता रहेगा और आपका आंसर आता रहेगा, ठीक है। ओके क्लियर। चलिए यहाँ पर सेशन में ना आप लोगों ने अभी भी अपनी अटेंडेंस मार्क नहीं की है, तो जितने भी स्टूडेंट सेशन में आ चुके हैं सेशन को लाइक करके अपनी अटेंडेंस मार्क नहीं किए तो फटाफट अपनी अटेंडेंस मार्क करेंगे और आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा, इसका आंसर बनाते हैं। हाँ ये भी मासूम सा सवाल है, मतलब ऐसे सवालों को एग्जाम में देखकर आपको बीस से तीस सेकंड में खत्म कर देना है। An amount of money is divided among X, Y, Z in the ratio of two, three, five respectively. If the amount received by Z is rupees three thousand more than amount received by Y, ठीक है, what will be the total amount received by X and Y? X and Y के पास टोटल कितना पैसा है? X और Y के पास टोटल कितना पैसा है? ये तो आसान सवाल था ना, मतलब आंखों ही आंखों में इसको भस्म किया जा सकता था कि सर सवाल बोला गया है जेड को तीन हजार ज्यादा मिलते हैं वाई से, जेड को वाई से सर दो यूनिट ज्यादा मिल रहा है और दो यूनिट का वैल्यू सवाल में तीन हजार दे रखा है, कोई बात नहीं, एक यूनिट का वैल्यू हो जाएगा पंद्रह सौ, बात खत्म। एक यूनिट का वैल्यू अगर पंद्रह सौ और आपको एक्स और वाई का सम बताना है, मतलब तीन दो पांच यूनिट का वैल्यू निकालना है। सो पांच यूनिट का वैल्यू हो जाएगा पंद्रह सौ इंटू 5 seven five double zero, option number one. Option one सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। The side of triangle are in the ratio, improper ratio दे रखा है one by two, one by three, one by four and its perimeter is one hundred seventeen centimetre, the length of longest side is. मतलब प्रॉपर रेशियो आपको बना देना है। प्रॉपर रेशियो जैसे ही हो जाता है, प्रॉपर रेशियो जैसे ही हो जाता है हमारे पास, उसके बाद आपको बस डिवाइड करना है 117 को रेशियो में, जो सबसे बड़ी वैल्यू वही आपका आंसर। आकाश कुमार ने यहाँ पर बाजी मारी है और सबसे पहले आकाश का आंसर है, सौरभ का भी आंसर आ चुका है। यार सिंपल से यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है सर, ये इम्प्रॉपर रेशियो, इसको इम्प्रॉपर रेशियो बोलते हैं दोस्तों, इसको आपको प्रॉपर कर देना है। अब प्रॉपर कैसे करेंगे, जो डिनोमिनेटर में वैल्यू दे रखी है इनका एलसीएम लेंगे। जैसे एलसीएम कितना हो जाएगा, चार और दो का तो चार हो जाएगा, तीन का बारह, चार तिया बारह से मल्टीप्लाई कर दो। अब जैसे ही बारह से मल्टीप्लाई किया, छः हो गया, चार हो गया, तीन हो गया, यही तो रेशियो है। इसमें सबसे बड़ी साइड छः वाली होगी, डिवाइड बाय टोटल, टोटल कितना बनेगा thirteen into one hundred seventeen. Thirteen एक प्राइम नंबर होता है और थर्टीन का टेबल आप सभी जानते होंगे। देखिए आप लोग है ना ध्यान रखना, एग्जामिनेशन में कैलकुलेशन प्राइम नंबर के रहते ही है, मतलब एग्जाम में जाने से पहले thirteen, seventeen, nineteen, twenty three, twenty nine, ये जो प्राइम नंबर है ना, इनकी टेबल्स को देखकर जाना है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट आपको प्राइम नंबर कैलकुलेशन देखने को मिलेंगे। इवन सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस भी होते हैं, वहां भी प्राइम नंबर देखने को मिलते हैं। अभी थोड़े दिन पहले एलआईसी का एग्जामिनेशन हुआ था, मैंने पेपर दिया था, वहां पर देखा था कि प्राइम नंबर कैलकुलेशन बहुत देखने को मिले थे। मतलब अप्रोक्सीमेशन में अगर आप अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकाल रहे हो तो प्राइम नंबर वहां पर थे और हमेशा रहते हैं। तो ये टेबल्स आप लोगों के दिमाग में होने चाहिए। अब टेबल होना चाहिए, इसका मतलब ये नहीं कि सर टेबल याद कर लिए, तेरह एकम तेरह, तेरह दूना छब्बीस, तेरह तिया उनचालीस, तेरह चौ बावन, ऐसे नहीं करना। आपको बस ये पता होना चाहिए थर्टीन की टेबल में कौन कौन से नंबर आते हैं, सेवनटीन की टेबल में कौन कौन से नंबर आते हैं, नाइनटीन के टेबल में कौन कौन से नंबर आते हैं, और वो अगर क्लियर है तो फिर आपका कैलकुलेशन हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल दोस्तों ये रहा। ये खतरनाक क्वेश्चन देख रहा है, ये डेसिमल को देखकर ही खतरनाक वाली फीलिंग आती है, बट यस आप बना सकते हैं, ट्राई करेंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। यहां पर आंसर क्या होने वाला है, सात सौ इक्कीस दशमलव पांच contain in a box. Okay, इसमें दो रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के कॉइन दे रखे हैं आपको, ठीक है, और उनका रेशियो भी दे रखा है। टोटल नंबर ऑफ पच्चीस पैसे और पचास पैसे का कॉइन कितना होगा ये आपको बताना है। अगर आपको कोई सवाल को देखकर लगता है कि सर इसको तो स्किप कर देना चाहिए, कमेंट करके बता सकते हैं सर स्किप करेंगे, और अगर आपको लगता है कि आप बना सकते हैं तो बना के बताएंगे। सेवन हंड्रेड ट्वेंटी टू अभी तक आंसर आए हैं। आराध्या, निशा, कुमकुम, शुभम, देखते हैं कि आप सभी के आंसर करेक्ट है। सात सौ बाईस is the correct answer of this सवाल और नॉट। तो कॉइन कौन कौन से भाई, दो रुपए का कॉइन है, और कौन सा है? पचास पैसे का कॉइन है और पच्चीस पैसे का कॉइन है। ठीक है सर, टोटल अमाउंट दे रखा है, पहले अपने को कॉइन को अमाउंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अब ये कॉइन का रेशियो दे रखा है दोस्तों, कॉइन का रेशियो कितना दे रखा है? आ, तीन, three x, four x, five x ले लेते हैं। ठीक है, अब मेरे को ये बताओ, ये कॉइन का रेशियो है, आपको वैल्यू अमाउंट का दे रखा है और ये रेशियो कॉइन का है, तो सर हमको अमाउंट का रेशियो निकालना चाहिए कि नहीं निकालना चाहिए? निकाल दो। अमाउंट का रेशियो दोस्तों कितना आ जाएगा? अमाउंट का रेशियो आ जाएगा दो रुपए के अगर थ्री एक्स कॉइन होंगे तो अमाउंट सिक्स एक्स बनेगा, राइट। पचास पैसे के फोर एक्स कॉइन है तो दो कॉइन होते हैं तो एक रुपया बनता है, फोर एक्स कॉइन होंगे तो कितना बनेगा? टू एक्स बनेगा। और पच्चीस पैसे के पांच कॉइन मतलब पच्चीस पैसे के चार कॉइन से एक रुपया, एक और कॉइन ज्यादा है मतलब वन पॉइंट टू फाइव। यहां तक क्लियर? इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना? बचपन की यादें ताजा कर लो। दो रुपए के अगर तीन कॉइन होते हैं तो छह रुपए बनता, तीन इंटू दो। बट सर पचास पैसे के चार कॉइन है तो क्या करेंगे? पचास पैसे के चार कॉइन होना, पचास चौक दो सौ पैसा होगा, रुपीस में दो रुपए हो जाएगा, टू एक्स। वैसे ही पच्चीस के पांच हो जाएंगे, पच्चीस के पांच एक सौ पच्चीस पैसा, एक सौ पच्चीस पैसे का मतलब वन पॉइंट टू फाइव रुपीस, खत्म। अब टोटल अमाउंट आपके अकॉर्डिंग कितना बन रहा है? Nine point two five x. But सवाल बोल रहा है नहीं भाई ये तो बनेगा seven twenty one point five. ये कैलकुलेशन है जो आपको करना था और यहां से x का वैल्यू 78 आ जाना था। अब दोस्तों x का वैल्यू जैसे ही 78 आ गया, अब आपको ये बताना है 25 पैसे और 50 पैसे के कॉइन कितने हैं। तो ये टोटल कितने कॉइन दिख रहे हैं? पांच और चार नाइन एक्स दिख रहा है, मतलब आपको जो आंसर निकालना है वो नाइन एक्स होगा। नाइन इंटू सेवेंटी एट मल्टीप्लाई करें, नाइन एट जा सेवेंटी टू, कैरी आया सेवन, नब्बे सत्ते तिरसठ और सात, तिरसठ में सात को ऐड करते हैं तो सत्तर आता है, सत्तर आता है ना? हाँ सर, तो ये सात सौ दो आ रहा है, आपका सात सौ बाईस गलत हो गया दोस्तों। जिसका भी आंसर सात सौ बाईस था, बताओ कैसे लाए थे आप लोग? ठीक है, सात सौ बाईस आंसर क्यों आया था, सेवन हंड्रेड टू क्यों नहीं आया था? क्या आपको ये सवाल क्लियर है? कॉइन बेस का क्वेश्चन देखने को मिलता है। देखो हमेशा कभी भी कॉइन का सवाल आपके सामने आएगा ना, तो क्या होता है इसके अंदर एक बार देख लेते हैं ध्यान से कि सर आपको अगर कॉइन का रेशियो दे रखा है ना, रेशियो अगर कॉइन का दे रखा है तो टोटल अमाउंट दे देगा, ठीक है, तो टोटल अमाउंट में आपको रेशियो को कन्वर्ट करना पड़ेगा। अगर टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स का वैल्यू दे दिया, ध्यान से सुनना, टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स का वैल्यू दे दिया तो डेफिनेटली वो रेशियो जो देगा वो अमाउंट का देगा, मतलब फिर आपको अमाउंट को कॉइन्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मतलब दो चीजें हमेशा रहती है कॉइन वाले क्वेश्चंस में, या तो अमाउंट को कॉइन में कन्वर्ट कर दो या कॉइन को अमाउंट में कन्वर्ट कर दो। अब ऐसा सवाल नहीं देगा कि टोटल अमाउंट दे दिया और अमाउंट का रेशियो दे दिया, वो तो फिर एकदम छोटू सा सवाल हो जाएगा, ठीक है। अमाउंट दे दिया और अमाउंट का ही रेशियो दे दिया, रेशियो में डिवाइड करो आंसर आ जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल ये रहा, इसका आंसर बताओ।
15 boys and 30 girls from a group of volunteer during their volunteer drive, the same number of boys and girls join the group. Example, if 5 boys join, 5 girls join. अच्छा, same number of group join करेगा, मतलब जितने बॉयज होंगे उतनी ही गर्ल्स ऐड होगी। How many member does the group have now if the ratio boys to girls is two is to three? Sir probability में तीन डाइस वाले क्वेश्चन में इश्यू, वैसे डिम्पल तीन डाइस वाले क्वेश्चन तो बहुत कम, बहुत बहुत ज़्यादा कम आते हैं, बट अगर इश्यू है तो उसको भी कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। वहाँ पर टोटल आउटकम तो आप सिक्सटी पावर थ्री करके कर लेंगे, फेवरेबल आउटकम वाली चीज़ रह जाएगी, उसको देख लेंगे हम लोग। अच्छा एक काम करें, तीस और पंद्रह पैंतालीस, कितना आ रहा है आप लोगों का आंसर इस मासूम से सवाल का? ये भी बहुत मासूम सवाल है, पता है आपको। देखो कितना मासूम है, मतलब देखने में हो सकता है कि आपको लग रहा हो कि थोड़ा सा लैंग्वेज बड़ा है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। ये केवल आपको एक्सप्लेन करने के लिए कि आपको समझ में आ जाए क्या बोला गया है। पंद्रह बालक थे और तीस बालिकाएं थी, ये तो ठीक है। अब उन्होंने बोला कि अगर एक्स नंबर ऑफ बालक को ऐड कर देते तो बालिकाएं भी एक्स ऐड हो जाएगी और ये रेशियो दो और तीन का हो जाएगा। क्या दिक्कत था इसमें, आप डायरेक्टली कर सकते थे। पैंतालीस plus three x equal to sixty plus two x, so x का वैल्यू बन गया पंद्रह, पंद्रह बन गया। पंद्रह अगर ऐड करेंगे तो अब जो नौ हो जाएंगे बॉयज तीस हो जाएंगे और बालिकाएं कितनी हो जाएगी पैंतालीस हो जाएगी, दोनों का सम कितना हो जाएगा सेवेंटी फाइव हो जाएगा। अब लग रहा है आपको कितना आसान सवाल था, ये बताओ जिनका आंसर नहीं आया था। देखो कितना सिंपल सा क्वेश्चन था, मतलब एग्जाम, अ, इस सवाल में आपको ये जो लाइन दे रखी थी ना, ये केवल और केवल आपको एक्सप्लेन करने के लिए कि आपकी गलती ना हो, ठीक है। ओके आगे बढ़ा जाए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रेशियो का ही बहुत प्यारा सा सवाल है और इस सवाल का आंसर क्या होने वाला है बताओ फास्ट। एक डायमंड था आपके पास, एक हीरा था, और उस हीरा ठाकुर को आपने गिरा दिया, ठीक है, और जैसे ही गिरा तो टूट गया, ब्रेक हो गया। तो ब्रेक होने के बाद वो दो तीन और चार के रेशियो में ब्रेक हो गया, टू थ्री फोर के रेशियो में ब्रेक हो गया है। अब जब ब्रेक हो गया ना तो यहाँ पर फिफ्टी टू थाउजेंड का लॉस हो गया सर, बावन हजार रुपए का टोटल लॉस हो गया है। तो price of original diamond was, original diamond का प्राइस क्या रहा होगा, डायमंड का ओरिजिनल प्राइस कितना होगा? यार आई थिंक ये सवाल को ना सक्सेस बेस के स्टूडेंट बहुत जल्दी कर सकते हैं, अचीवर बेस वाले भी जल्दी से कर सकते हैं। डायमंड वाला हमने तो क्या किया था, डायमंड के साथ और भी चीजें तोड़ी थी, सिल्वर का कॉइन था उसको भी तोड़ दिया था, हमने कोल लिया था, कोल को भी तोड़ के बताया था कैसे बनेगा, ठीक है। सारे टाइप के क्वेश्चंस देखे थे। एटी वन थाउजेंड, देखो भाई क्या हो रहा है, जैसे आपके पास एक डायमंड है, डायमंड का देखो हम लोग क्या ले लेते हैं, टोटल वेट ले लेते, चार तीन सात नौ यूनिट का रहा होगा, नाइन यूनिट वेट रहा होगा। ये अपने पास एक हीरा है, ठीक है। अब ये ब्रेक हो गया और ब्रेक हो गया दो यूनिट, तीन यूनिट और चार यूनिट के रेशियो में। ये बात क्लियर? मतलब टोटल कितना रहा होगा, पहले पहले टोटल नाइन यूनिट था, अब ब्रेक करके दो यूनिट, तीन यूनिट, चार यूनिट अलग अलग कर दिया है, ठीक है, ओके। अब सुनो मेरी बात को ध्यान से। सर सवाल की पहली लाइन में बोला गया है the cost of diamond varies directly as square of weight. मतलब क्या करता है ये, वेरी करता है directly proportional to square of its weight. मतलब इसका जो प्राइस होगा ये क्या है सर, वेट है। वेट का स्क्वायर करोगे तो प्राइस मिलेगा। जैसे नाइन यूनिट है, नाइन का स्क्वायर किया एटी वन यूनिट प्राइस होगा, सवाल में बोला गया है, ठीक है। अब जैसे ही आपके तीन पार्ट में ब्रेक हुए तो पहला पार्ट जो ब्रेक हुआ इसका प्राइस कितना हो जाएगा, चार यूनिट हो जाएगा स्क्वायर करेंगे तो। सेकंड वाले का प्राइस कितना होगा, नाइन यूनिट हो जाएगा स्क्वायर करेंगे तो, एंड थर्ड वाले को ब्रेक किया तो सोलह यूनिट हो जाएगा। ये क्लियर? मतलब जो वेट है उस वेट का स्क्वायर कर दोगे तो आपको प्राइस मिल जाएगा। तो पहले ओरिजिनल डायमंड कितने का था, नाइन यूनिट का स्क्वायर किया एटी वन यूनिट का था, और जब ब्रेक हुआ तो इसका प्राइस बना चार यूनिट, इसका बना नौ यूनिट और इसका बना सोलह यूनिट। तो ओरिजिनल प्राइस एटी वन था और ब्रेक होने के बाद टोटल प्राइस बन रहा पच्चीस और चार उनतीस यूनिट बन रहा है सर। अब ये बताओ कि आप पूरे हीरा, हीरा पूरा होता, आप उसको बेचते तो इक्यासी यूनिट मिलता, तोड़ने के बाद वो उनतीस यूनिट हो गया। लॉस कितना हुआ सर, इन दोनों का डिफरेंस, ठीक है, दोनों का डिफरेंस अगर निकालते हैं तो दोस्तों कितना हो जाएगा, ग्यारह में से नौ गया दो और साथ में दो गया बावन यूनिट। बावन यूनिट का लॉस हमारे अकॉर्डिंग हो रहा है, बट सवाल बोल रहा है नहीं भाई बावन हज़ार का होगा। हमने बोला ठीक है आपकी भी चला लेते हैं। हमारे अकॉर्डिंग तो बावन यूनिट है, सवाल के अकॉर्डिंग बावन हजार है, मतलब हमारा एक यूनिट सवाल के एक हजार रुपीस के बराबर हो जाएगा। One unit equal to one thousand आपको बताना है ओरिजिनल प्राइस, ओरिजिनल 81 यूनिट है, इसका मतलब 81,000 आंसर हो जाएगा। Option number fifth is the correct answer of this सवाल। क्लियर? इसका मतलब ये है कि सर कभी-कभी है ना नन ऑफ दिस भी आंसर आ सकता है, ठीक है, नन ऑफ दिस आंसर हो सकता है, इसलिए आपका आंसर नन ऑफ दिस है। आप में से बहुत से बच्चे ऐसे भी होंगे जिन्होंने 81,000 निकाल तो लिया होगा बट कमेंट नहीं किया होगा। रीजन, क्योंकि हमको लगता है नन ऑफ दिस हो ही नहीं सकता है, बट ये हो सकता है, ठीक है। आपको इतनी प्रैक्टिस करना है, इतनी प्रैक्टिस करना है कि आपका अगर आंसर गलत भी आया ना तो आपको पूरा कॉन्फिडेंट हो कि नन ऑफ दिस होगा, ठीक है। ऐसा नहीं करना, बट यार नन ऑफ दिस हो सकता है आंसर, ठीक है। आप लोगों को जब लगता है कि आपने कोई क्वेश्चन बनाया है, आपका कॉन्सेप्ट आपने पूरे अच्छे तरीके से पढ़ा है, मतलब नन ऑफ दिस दिख रहा है तो आंसर हो सकता है, टिक कर सकते हो आप, ठीक है।
श्रुति का कहना है सर मेरी बैच में बहुत सारी क्लास पेंडिंग है, सर टॉपिक नेम प्लीज। ये हमारा रेशियो एंड प्रपोर्शन का क्वेश्चन है, रेशियो एंड प्रपोर्शन में हम लोगों ने पढ़ा है ये क्वेश्चन को, ठीक है। अगला सवाल ये रहा, इसका आंसर बताओ क्या बनाएगा। If 9 year are added to the present age of Mark and the remainder is divided by 12, then the present age of his son Ron is obtained. If Ron is 4 years younger to Rob, whose age is 8 year, what is the age of Mark? Mark का एज क्या होने वाला है? मार्क का एज क्या होगा? जिंदगी यहाँ पर आ चुके हैं, बहुत शानदार। 39 हो रहा है आंसर। आ जाइए देखते हैं। देखो क्या बोला है कि मार्क का प्रेजेंट एज एम फॉर मार्क ले लेते हैं, उसमें अगर आप 9 ऐड कर देंगे और जो रिमाइंडर इसको 12 से डिवाइड कर देंगे तो आपको जो एज मिलेगा वो मिलेगा किसका, इसके बेटे का, जिसका नाम है Ron, R for Ron. If Ron is 4 year younger to Rob whose age is 8 year, मतलब देखो रॉब जो है वो 8 साल का है और इससे 4 साल कम रोन की एज है, 8 में से 4 कम करेंगे 4 हो जाएगा, मतलब रोन का एज जो होगा वो 4 होगा। तो यहाँ से मार्क को लिख सकते हैं एम प्लस नाइन इक्वल टू बारह चौक अड़तालीस। बस इतना करना है कि बारह चौक अड़तालीस होता है, अड़तालीस में से 9 को माइनस कर देना है 39। बट एक बार सवाल में देख लीजिए मार्क का एज ही पूछा है क्या, एज ऑफ मार्क पूछा है, तो मार्क का एज 39 होगा। याद रखना हमेशा कभी भी आपको कुछ वैल्यू मिलती है ऐसा नहीं कि वही आंसर होता है, क्वेश्चन की लास्ट लाइन को हमेशा रीड कर लिया करो। हो सकता है इस सवाल में ये पूछता है what is the age of Mark after 5 year, तो आपका आंसर चेंज हो जाता है। इसलिए arithmetic में स्पेशली हमेशा लास्ट वाली लाइन को आंसर टिक करने से पहले पढ़ लेना चाहिए, ठीक है। नुकसान हुआ तो भारी नुकसान हो जाएगा। अगला सवाल ये रहा, और क्या है इस सवाल में, Seema's age is 150% of what it was 6 year ago but 75% what it will be after 6 year, present age आपको निकालनी है। कितना छोटा सा सवाल है ये, देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर निकालता है। यहां पर सीमा का प्रेजेंट एज क्या होगा ये आपको बताना है। 22 होगा, सीमा के कहना है 22 से सीमा अगर 22 बोल रहे हो सकता है 22 तो ऑप्शन नंबर 6 22 साल आपके लिए ऐड कर देते हैं बस, ठीक, ओके है। रुचि का कहना है 24 होगा। कुमकुम बोल रही सीमा आपको अपनी एज नहीं बतानी। <laughs> चलो आ जाओ, लेट्स सी, देखते हैं क्या होगा इस सवाल का आंसर, है ना। देखो बस यहाँ पर पता है इस सवाल का अगर आंसर देखा जाए तो यहाँ पर आंसर कहाँ पर दम तोड़ था, ये बस ये लाइन थी, ये लाइन आपका आंसर है। आगे तो अननेसेसरी का डाटा है, आगे वाली जो लाइन में डाटा दिया उसका कोई यूज नहीं है, आपको पहली ही लाइन से आंसर मिल जाएगा। देखो क्या बोल रहा है कि Seema's age is 150% of what it was 6 years ago.
सिक्स ईयर एगो इसका जो एज था उसका 150, मतलब 100% रहा होगा तो प्रेजेंट में कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा। यही बोलना चाह रहा है ना स्टेटमेंट। बताओ कि आज से छह साल पहले सीमा जो एज थी उसका 150 परसेंट प्रेजेंट में, तो 100 का 150 परसेंट वन हो जाएगा। इसका मतलब सर सीमा का छह साल पहले का और प्रेजेंट का रेशियो दो और तीन का हो जाएगा। आप बोलेंगे हाँ सर हो जाएगा। अब ये बताओ कि दो से तीन हो रहा है, मतलब एक यूनिट इंक्रीज होने में कितना टाइम लगा? सर एक यूनिट बढ़ने में छह साल लगा है, तो एक यूनिट का वैल्यू छह साल होगा नहीं होगा? हाँ सर हो जाएगा। One unit equal to six year, तो तीन यूनिट इक्वल टू हो जाएगा अठारह साल, जो किसकी प्रेजेंट एज हो जाएगी। अगर आप एक यूनिट का वैल्यू छह बोलकर दो यूनिट का वैल्यू बारह निकालते तो छह साल पहले का एज होगा। ठीक है, तो कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने इस लाइन को नहीं पढ़ा और आंसर बता दिया था? वैसे मैक्सिमम बच्चे ने 75 परसेंट सेकेंड वाली लाइन का यूज तो किया होगा। कितने ऐसे बालक हैं जिन्होंने केवल पहली लाइन देखकर आंसर निकाला था, क्योंकि सवाल पहली लाइन में खत्म हो जाता है। सेकेंड स्टेटमेंट तो आपका टाइम वेस्ट करने के लिए दिया था कि आप उसको भी लेके बैठ जाओ, क्योंकि उससे भी करोगे तो यही आना है वैसे तो। ठीक है, तो पहली स्टेटमेंट से भी आप आंसर निकाल सकते हैं, सेकंड स्टेटमेंट से भी निकाल सकते हैं, बट यहाँ पर एक स्टेटमेंट से पता चल रहा है तो वैसे ही करना था आप लोगों को। ठीक है, हलवा क्वेश्चन नहीं, गाजर का हलवा क्वेश्चन है मेरे दोस्त। ठीक, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला सवाल ये रहा, ये प्यारा सा सवाल है, अब इसका आंसर बताओ क्या बनेगा। ठीक है, ओके, हमने तो दोनों पढ़ी, हाँ ये तो होता है। ठीक, चलिए फास्ट, क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? यहाँ पर एक कमेंट है, जीत सर मेंस क्वेश्चन लाइए। मेरे दोस्त इसका आंसर बता दो जिंदगी आप, तो मेंस लेवल का क्वेश्चन लेकर आ जाएंगे। ठीक है, जिंदगी नाम बहुत प्यारा रखा है आपने। हाँ, इसका आंसर बताओ जिंदगी। मेंस पर जाने से पहले आपका प्री वाला कॉन्सेप्ट एकदम स्ट्रांग हो जाता है तो मेंस पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है। जिंदगी के ना ऐसा नाइन होगा नहीं मेरे दोस्त, गलत है आंसर। ठीक है, मैं वही बोल रहा हूँ कि पहले अपना ना बेसिक कॉन्सेप्ट जो है ना इसको स्ट्रांग करो, उसके बाद हम लोग मेंस लेवल पे पहुंचेंगे और पढ़ने में भी मजा आता है फिर मेंस के क्वेश्चंस को। सर पीडीएफ कहाँ मिलता है? गुरु पीडीएफ दो चैनल, क्वांट banking wallah बना हुआ है वहाँ मिल जाएगा आपको टेलीग्राम चैनल पर, या banking wallah का टेलीग्राम चैनल बना ऑफिशियल, वहाँ पर भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, चलो आ जाओ भाई, बनाते हैं सवाल को। कैलकुलेशन है थोड़ा सा, बट कर सकते हैं आप लोग। अब देखो यार, अगर एग्जाम में 10 से 15 सवाल आते हैं तो 7-8 क्वेश्चन का लेवल तो इजी रहता है, एक दो सवाल ऐसे मिलेंगे जहां पर आपको टाइम लगेगा थोड़ा सा। अगर कैलकुलेशन फास्ट रहा तो टाइम कम हो जाएगा। आ, अमित और रोहित ने बिजनेस स्टार्ट किया, A for Amit, R for Rohit. Amit ने लगाया चार हजार रुपये और रोहित ने लगाया पांच हजार रुपये।
और कौन है? After some month Sohan entered with the investment of three thousand rupees. ठीक है sir. At the end of the year, अब मतलब एंड ऑफ द ईयर की बात चल रही है, इसने ट्वेल्व मंथ के लिए पैसा लगाया, इसने ट्वेल्व मंथ के लिए पैसा लगाया, बट सर इसने कितने मंथ के लिए लगाया वो नहीं पता, तो एक्स ले लेते हैं। कैंसिल आउट कर दो जो कैंसिल हो रहा है, triple zero triple zero triple zero, तीन से कैंसिल किया चार, तीन से कैंसिल किया चार, चार चौक सोलह, पाँच चौका बीस, और ये बन गया एक्स। ये हमारा प्रॉफिट का रेशियो हो जाएगा, प्रॉफिट रेशियो बन गया है। ठीक है सर। अब सवाल में कंडीशन दे रखी है, at the end of the year Amit का प्रॉफिट थर्टी फाइव परसेंट होगा टोटल प्रॉफिट का। तो अमित का जो प्रॉफिट है वो सोलह यूनिट है, सोलह unit equal to thirty five percent of total profit. Total profit कितना होगा? सिक्सटीन प्लस ट्वेंटी प्लस एक्स। क्या ऐसा लिख सकते हैं आप लोग? ऐसा तो नहीं बोलेंगे ना कि सर ये तो रेशियो है, रेशियो क्यों लिखा? देखो रेशियो में आप अगर नंबर एज्यूम करना चाहते हो कॉमन फैक्टर ए ए ए लेंगे, सिक्सटीन ए आएगा और इधर से भी ए कॉमन आएगा, ए तो कैंसिल हो जाएगा। सो जो कॉमन फैक्टर आएगा वो तो कैंसिल हो जाएगा। आप डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकते हैं। अब इसको आपको सॉल्व करना है, कैसे करें सर, कैसे करें, कैसे करें? सिक्सटीन इक्वल टू थर्टी फाइव by hundred और इसको लिख दे सोलह और भी छत्तीस प्लस कितना हो जाएगा एक्स मल्टीप्लाई किया सोलह सौ इक्वल टू थर्टी फाइव का स्क्वायर कितना होता है two zero two five plus thirty five, तीन चार पाँच छः, दो हज़ार साठ हो जाएगा प्लस थर्टी फाइव ऑफ एक्स हो जाएगा। हाँ हाँ, ये कुछ गड़बड़ सी लग रही है क्या? ऐसा तो नहीं होना चाहिए, सोलह ही था, सिक्सटीन यूनिट ही हमको दे रखा है ना, एक सेकेंड, सिक्सटीन ही दे रखा है और इसमें अगर मल्टीप्लाई करेंगे चार तीन बारह, ओके ओके ओके, यहाँ पर गलती किया है, वन टू टू फाइव होगा और थर्टी फाइव एड करेंगे वन टू सिक्स जीरो होगा। बस खत्म हो गया सवाल। वन टू सिक्स जीरो क्योंकि नेगेटिव आ जाता ना वैसे में आंसर। थर्टी फाइव एक्स माइनस कर दो, सोलह में से बारह सौ माइनस किया चार सौ, फिर साठ माइनस किया तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस बट्टा पैंतीस इक्वल टू एक्स होगा। पाँच से कैंसिल किया पाँच से तो पैंतीस, पाँच छः तीस बचेगा आठ, सात से कैंसिल किया सात नाम का तिरसठ बचेगा पाँच, nine five by seven month, option number one. Option one is the correct answer of this सवाल। रुचि का कहना है सर सोलह नहीं आएगा सर, रुचि आप ही बता दो क्या आएगा। देखो जीरो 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 कैंसिल कर दिए, फिर चार से कैंसिल किया, तीन से कैंसिल किया, तीन से कैंसिल किया, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो चार और चार का मल्टीप्लाई सोलह, पाँच और चार का मल्टीप्लाई बीस, और एक्स बचा, यही था, ठीक है। एस नारायण का कहना है चलो पहला तुक्का सही हुआ। अरे भाई साहब काहे तुक्का मारते हो, ठीक है। अच्छा, आप में से कितने बच्चों को ऐसा लगता है कि ऐसे तुक्का मारने से मार्क्स बढ़ जाते हैं? है कोई ऐसा? क्योंकि मेरे पास कमेंट्स आए थे, ठीक है, कमेंट्स क्या आए थे, मतलब मैसेज आए थे कि सर मैंने मॉक टेस्ट लगाया, मेरे फोर्टी में से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन बन गए थे, उसके बाद पंद्रह क्वेश्चन तुक्का मार दिया, तो मेरा जो स्कोर है ना वो ट्वेंटी सेवन आ गया। ऐसा एक मैसेज आया था कि दो नंबर बढ़ गए थे सर, मैंने पंद्रह क्वेश्चन में तुक्का मार दिया, मेरे दो नंबर बढ़ गए थे। तो कितने दोस्तों को ऐसा लगता है, ऐसी फीलिंग आती है कि अगर हम लोग तुक्का मार देंगे तो हो सकता है कि दस में से पाँच क्वेश्चन करेक्ट हो गए तो अपने नंबर बढ़ जाएंगे, ठीक। ऐसा सोचते हैं क्या आप लोग? अगर आप ऐसा सोचते हैं दोस्त तो आपको बता दें कि आपकी स्ट्रैटेजी पूरी गलत है। क्यों गलत है सुन लेना ध्यान से। तुक्केबाजी तो पहले करना ही नहीं। मैं तुक्का मारने का तरीका आपको बता देता हूँ। अगर आपको तुक्का मारना ही है ना तो कब मारना होता है, देखो जैसे ये पांच ऑप्शन है ना, ये पांच ऑप्शन है। आपको अगर हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाता है कि सर ये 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 आंसर नहीं है, मतलब तीन ऑप्शंस एलिमिनेट हो गए, वहां पर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि यहां पर सवाल सही होने के चांस फिफ्टी परसेंट होते हैं, पचास परसेंट चांस सही होने का, पचास परसेंट गलत होने का। बट अगर आप ये सोचते हैं कि पांच ऑप्शन है और पांच में से कुछ भी तुक्का मार दो काम हो जाएगा, तो इसका अपन एक बार एनालिसिस पूरा देख लेते हैं। देखो भाई, अगर फॉर एग्जाम्पल आपने तीस क्वेश्चन किए, थर्टी क्वेश्चन किए, है ना, तीस क्वेश्चन किए और तीस के तीस करेक्ट कर दिए, थर्टी के थर्टी करेक्ट कर दिए, आपके तीस नंबर आपको लगता है बन जाएंगे, ठीक है, तीस मार्क्स आ जाएंगे। फिर आपके दिमाग में आया कि यार कट ऑफ तो बहुत ज़्यादा जाता है, दस क्वेश्चन तुक्का मार देते हैं, तो आपने चालीस क्वेश्चन कर लिया। अब देखो चालीस क्वेश्चन में से तीस क्वेश्चन तो आपने जो करेक्ट किए थे वही है, ये करेक्ट वाले क्वेश्चन है। दस क्वेश्चन आपने तुक्का मारे, अब दस में से कितने सही चले जाएंगे, अपनी किस्मत के बारे में सोच के बताना, आपकी किस्मत कैसी और कितने सही जाएंगे, तो आप बोलेंगे सर दो या तीन सही जा सकते हैं। अगर आपके दस क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन अगर करेक्ट हो जाते हैं, तीन भी हो सकते हैं तुक्के मारने में, अगर दो क्वेश्चन करेक्ट हो गए दो नंबर, आठ क्वेश्चन आपके गलत हो गए, आठ क्वेश्चन गलत हो गए तो पॉइंट टू फाइव के हिसाब से आपके दो नंबर माइनस हो जाएंगे, मतलब ये जो दो नंबर आने वाले थे दो नंबर माइनस आ जाएंगे। कुछ बड़ा नंबर नहीं बढ़ा, बट नुकसान आपका हो गया है, पता है आपको, आपका नुकसान हो चुका है। आपने अगर दस में से आठ करेक्ट कर दिए, दो गलत कर दिए, आपको लग रहा है कि आठ सही किए दो गलत कर दिए तो हमारा बैलेंस हो गया, बैलेंस नहीं हुआ है। आपने अगर तीस क्वेश्चन किए होते और तीस के तीस करेक्ट होते तो आपका स्कोर थर्टी टू थर्टी थ्री होता, क्योंकि यहां पर आपको एक्यूरेसी के नंबर मिल जाते हैं बैंकिंग एग्जाम में। बात आ रही है समझ में? तीस के तीस करेक्ट करते हो तो आपके बत्तीस तैंतीस नंबर हो जाते हैं, बट अगर आपने चालीस क्वेश्चन कर दिए, दस क्वेश्चन तुक्का मार दिए, तो फिर आपका तीस क्वेश्चन करेक्ट है, ये तो बैलेंस हो गया, तीस ही नंबर रहेगा।
मतलब तीन नंबर का नुकसान, दो से तीन नंबर का आपका नुकसान हो चुका है। बात आ गई समझ में? तो अब कोई तुक्केबाजी तो नहीं करेगा, समझ में आया? नुकसान ही है। बैंकिंग एग्जामिनेशन में प्रॉक्सी करना, तुक्के लगाना आपके लिए नुकसान ही होता है। ठीक है, ओके, क्लियर है, बात आ गई समझ में? चलो अब से तुक्के नहीं लगाना, ट्राई करो हमेशा, आप लोगों को ट्राई करना है मॉक टेस्ट लगाते वक्त ज्यादा से ज्यादा करेक्ट क्वेश्चन करने की कोशिश करो। देखो स्टार्टिंग में अगर नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कम हो रहे हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है, बीस क्वेश्चन हो रहे हैं, बीस के बीस करेक्ट करो, बीस क्वेश्चन का एनालिसिस, तीस क्वेश्चन करेक्ट हो रहे तीस क्वेश्चन करो, बाकी दस क्वेश्चन का एनालिसिस, बट तुक्केबाजी बिल्कुल नहीं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला सवाल ये रहा और इसका आंसर क्या बनेगा, पार्टनरशिप का क्वेश्चन है। सर लगाते ही नहीं हम तुक्के, बहुत शानदार। जो नहीं लगाते वो तो बहुत सही है, बट जो लगाते वो लगाना छोड़ देना आप। तुक्का मारना पाप है और तुक्के मारने वाले पापी इंसान, क्लियर कॉन्सेप्ट जरूरी है। यस, हमारी तो किस्मत ही नहीं बनाई। अच्छा अच्छा आज ये लेट्स सी देखते क्या होगा आंसर। अमृता का कहना सर स्पीड बहुत कम है, वो कैसे इंप्रूव करें? अमृता स्पीड प्रैक्टिस से ही बढ़ेगी। ठीक है, स्पीड एक ऐसी चीज़ है कि एक दिन या दो दिन में नहीं बन जाएगी। अगर आप स्पीड चाहते हैं तो प्रैक्टिस रेगुलर करो और रिवीजन करते रहो। जैसे इस सवाल की अगर बात की जाए ना, इसमें अगर आपको स्पीड बनाना है तो आपका कॉन्सेप्ट एकदम स्ट्रांग होना चाहिए। कैलकुलेशन तो आसान है, आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होना चाहिए। कॉन्सेप्ट तगड़ा होगा तो स्पीड अपने आप बन जाएगी। जैसे यहाँ पर सवाल में बोला है कि एक्स ने बिजनेस स्टार्ट किया आठ हज़ार के साथ, आप बोलेंगे सर एक्स ने आठ हज़ार रुपये लगाया ट्वेल्व मंथ के लिए, और उसके बाद बोला गया है कि वाई ने ज्वाइन किया चालीस परसेंट ज़्यादा, तो आठ हज़ार का चालीस परसेंट तीन हज़ार दो सौ हो जाएगा। हाँ सर, आठ चौक बत्तीस, तीन हज़ार दो सौ, तीन हज़ार दो सौ ऐड कर दो, तीन हज़ार दो सौ अगर आपने ऐड कर दिया तो इसने लगाया ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये। ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये तीन महीने बाद ज्वाइन किया था, मतलब नाइन मंथ के लिए लगाया। अब इसके बाद आपको बोल दिया गया कि एक्स का जो प्रॉफिट है वो पैंतालीस सौ है, तो इसका प्रॉफिट कितना होगा, यही तो निकालना था आपको। ये इक्वेशन बन गई। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करने में कोई टाइम थोड़ी लगना चाहिए, बट पहली चीज़ है कि इक्वेशन बनाने में टाइम नहीं लगना चाहिए। अगर इक्वेशन बनाने में टाइम नहीं लगता तो ऑटोमेटिक आपका स्पीड बढ़ चुका है, क्योंकि अब तो जीरो जीरो कैंसिल आउट करना है, चीज़ों को कैंसिल करके आप आंसर निकालेंगे, आपका आंसर बन जाएगा चार हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये। ऑप्शन नंबर टू सवाल का एकदम सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों, अब है ना आपको कुछ सवाल मैं होमवर्क के लिए दे रहा हूँ, ये सवाल को बनाना, मजा आएगा आप इस सवाल को जब बनाएंगे तो, वैसे बना लोगे आप लोग। अगर इसके पहले वाला क्वेश्चन क्लियर है तो ये सवाल का आंसर आपके होमवर्क के लिए इसी सेशन के नीचे वीडियो में कमेंट करके अपने होमवर्क का आंसर बताएंगे। वैसे मैं अपना आंसर कमेंट करके पिन कर दूंगा, बट आप लोग ट्राई जरूर करना और कमेंट करके बताना सेशन कैसा लगा और आंसर क्या बनेगा। ठीक है दोस्तों, Tom required fifteen hundred rupees for paying his fees, मतलब टॉम को पंद्रह सौ रुपये फीस देने के लिए चाहिए थे। He borrowed 25% from his friend and 40% of the remaining was funded by his uncle.
In his bank he had three hundred rupees, उसके बैंक में तीन सौ रुपए थे already. How much more does he need, अब उसको और कितने पैसे की जरूरत है, ठीक है, बताएंगे क्या होगा इसका आंसर। अब उसको और कितने पैसे की रिक्वायरमेंट है। टोटल पंद्रह सौ रुपए फीस के लिए जमा करने थे, ट्वेंटी फाइव परसेंट दोस्त से ले लिए और जो बचा हुआ उसका चालीस परसेंट किससे ले लिया, अंकल से ले लिया। अब उसके पास तीन सौ रुपए ऑलरेडी थे, तो अब फीस जमा करने के लिए उसको और कितने पैसों की जरूरत है, रिमेनिंग कॉन्सेप्ट। ठीक है, चलिए फास्ट देखते हैं किसका सबसे पहले आंसर आता है। आया आंसर, देखो भाई फाइव फोर्टी मान्या का कहना है पाँच सौ चालीस, जो कि ऑप्शन में नहीं है, मतलब नन ऑफ दिस भी हो सकता है। लेट्स सी देखते हैं क्या होगा आंसर। देखो टॉम को टोटल पंद्रह सौ रुपए चाहिए थे, पंद्रह सौ रुपए चाहिए थे, तीन सौ रुपए पहले माइनस मत कर देना कि सर पंद्रह सौ में तीन सौ ऑलरेडी है तो बारह सौ रुपए लिख के फिर सॉल्व करते गलत हो जाएगा। ठीक है, पंद्रह सौ का पच्चीस परसेंट दोस्त से लिया, तो देखो पच्चीस परसेंट अगर दोस्त से ले लिया तो और कितने पैसे की जरूरत है, अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट ले लिया तो थ्री फोर्थ की जरूरत है, ट्वेंटी फाइव का मतलब वन फोर्थ, तो चार में से एक उसके पास आ चुका है, थ्री फोर्थ की जरूरत थी, पच्चीस परसेंट फ्रेंड से ले लिया। And forty percent of remaining, अब जो बचा हुआ पैसा इतना है इसका फोर्टी परसेंट अंकल ने दे दिया, फोर्टी परसेंट का मतलब हो जाएगा टू बाय फिफ्थ, तो यहां पर कैंसिल आउट कर देते हैं, बीस से कैंसिल करेंगे जीरो तो चला गया, सेवेंटी फाइव होगा, सेवेंटी फाइव में टू का मल्टीप्लाई कर दिया डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में तीन का मल्टीप्लाई कर दिया चार सौ पचास रुपये। ठीक है, एक सेकेंड यहाँ पर कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, forty percent of revenue was funded by uncle. ठीक है, फोर्टी परसेंट अगर अंकल चला गया, एक सेकेंड एक सेकेंड इसको करेक्ट करते हैं, पंद्रह सौ रुपये चाहिए थे, ट्वेंटी फाइव परसेंट अंकल से ले लिए तो बचेंगे थ्री फोर्थ, और उसके बाद forty percent remaining funded by uncle तो बचेंगे थ्री बाय फिफ्थ बचेगा दोस्तों, थ्री बाय फिफ्थ, और कैंसिल करेंगे seventy five, seventy five into nine, इतने पैसे की और जरूरत होगी, पैंतालीस कैरी आएगा चार, तिरसठ और चार सड़सठ, छह सौ पिचहत्तर रुपये हो चुके हैं, मतलब छह सौ पिचहत्तर रुपये उसने जमा कर लिए हैं अंकल से लेकर दोस्तों से लेकर। अब तीन सौ रुपये अपने पास था वो भी मिला दिया, तीन सौ रुपये और मिला दिया सर, तो यहां पर उसके पास कितना पैसा हो चुका है, नौ सौ पिचहत्तर, है ना, यही बच रहा है। पंद्रह सौ में ही बोरोड ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो थ्री फोर्थ की और जरूरत थी। अब इसमें जो बचा हुआ है उसने क्या कर दिया, रिमेनिंग फंडेड बाय अंकल, मतलब अंकल से उसने फोर्टी परसेंट ले लिया, सिक्सटी परसेंट की और जरूरत थी, इतने पैसे की जरूरत थी, छह सौ पिचहत्तर हो गया, नौ सौ पिचहत्तर हो गया। अब उसको जो बचे रिमेनिंग पैसे की जरूरत है वो कितना है, पंद्रह सौ में से नौ सौ पिचहत्तर को दोस्तों माइनस कर लेते हैं, पांच हो जाएगा, दो हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, चौदह में से नौ जाएगा, छह सौ पच्चीस, सिक्स ट्वेंटी फाइव आ रहा है यार आंसर।
सर अब 525 आ रहा है, अब 525 आ रहा है, 625 आ रहा है, 1500 में से 900 माइनस करेंगे हम लोग तो 625, सॉरी 525 हो रहा है ना, 525 is the right answer of this question. 525 is the correct answer. None of this इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। एक बार फिर से मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, हो क्या रहा है। 1500 रुपये टर्म को चाहिए थे, 25% मिल गए, ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, 25% मिल गए मतलब 75% की और जरूरत थी, और जो बचा हुआ है उसका किसने दे दिया, 40% अंकल ने दे दिया, तो 60% की और जरूरत थी। अब यही चीज को हम लोगों ने यहां पर डायरेक्टली फ्रैक्शन में लिख दिया था दोस्तों। इसको हमने क्या किया, डायरेक्टली फ्रैक्शन में लिखा, और फ्रैक्शन में जब सॉल्व किया तो सर इतने पैसे की जरूरत थी, 300 रुपये ऑलरेडी थे, 525 की और रिक्वायरमेंट थी। इसका मतलब आंसर जो बनेगा option number fifth none of this सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा, और इस सवाल का आंसर क्या होने वाला है। अरे ये तो सिंपल सवाल है, कई बार देखा होगा आप लोगों ने कि एक एग्जामिनेशन में 28% बच्चे फेल होते हैं मैथमेटिक्स में, 38% साइंस में, 18% दोनों सब्जेक्ट में फेल होते हैं। तो आपको ये बताना है कि कितने परसेंट दोनों सब्जेक्ट में पास हो जाएंगे। ठीक है, लेट्स सी देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर करता है। 28% फेल होते हैं मैथमेटिक्स में, 38% फेल होते हैं साइंस में, 18% फेल होते हैं दोनों सब्जेक्ट में, तो कितने परसेंट स्टूडेंट दोनों सब्जेक्ट में पास हो जाएंगे। कभी भी ऐसा सवाल आएगा तो वेन डायग्राम आप लोग बनाएंगे, ठीक है। कलाकारी डायरेक्ट नहीं करनी है कि सर 28 प्लस 38 कर दिया और उसमें से 18 माइनस कर दिया और उसको 100 में से माइनस कर दिया, आंसर आ जाएगा। बट कई बार बहुत गलतियां होती है, तो ऐसे सवालों को वेन डायग्राम से ही हम लोगों को करना है। कैसे करेंगे सर, देखो ऐसा, एक गोला ये रहा, एक गोला ये रहा। अब देखिए यहां पर आपको दिया गया है 18% फेल्ड इन बोथ, मतलब बोथ में जो वैल्यू आपको दे रखी है वो फेल की है, मतलब वेन डायग्राम फेल्ड का बनेगा दोस्तों। पास का भी बन सकता है, बट हमेशा ध्यान रखना कि बोथ के साथ जो कनेक्ट होगा उसी का वेन डायग्राम होगा। अगर ये पास होता तो पास का बनता, ये फेल है तो फेल का बनेगा। मतलब दो सीधा सा है कि अगर मैथमेटिक में फेल हो रहे हैं और साइंस में फेल हो रहे हैं, मैथमेटिक में 28 हो रहे हैं, 38 यहां पर हो रहे हैं। अब देखिए 28 और 38 में 18 कॉमन है, ये 18 है, 28 माइनस 18 10 ये हो जाएंगे, 38 माइनस 18 20 ये हो जाएंगे। तो दोस्तों ये वो बच्चे हैं जो या तो एक सब्जेक्ट में फेल हो रहे हैं या दोनों सब्जेक्ट में फेल हो रहे हैं। अगर मैं 10 की बात करूं ओनली मैथमेटिक्स, 20 की बात करूं ओनली साइंस और 18 दोनों सब्जेक्ट में फेल हो रहे हैं। कहने का मतलब सिंपल सा है सर, अगर 100 में से इन तीनों को माइनस कर दिया जाए तो जो बचे हुए बालक होंगे वो सभी सब्जेक्ट में पास हो रहे होंगे। ठीक है, तो ऐड किया 30, 48, 48% वो होंगे जो एक या दो सब्जेक्ट में फेल हो रहे हैं, तो 100 में से 48 को माइनस कर दिया, 52% वो होंगे जो दोनों सब्जेक्ट में पास होंगे। ध्यान रखेंगे वेन डायग्राम में आप लोगों को एग्जामिनेशन में छोटू सा कैसलेट डीआई भी देखने को मिल सकता है। अगर कैसलेट डीआई आता है दोस्तों तो आपका वेन डायग्राम के कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, और कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं अगर आप वेन डायग्राम ही बनाते हैं। डायरेक्ट करने की कोशिश मत करना, कहीं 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 बार गलतियां होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, ये मासूम सा सवाल, इसका आंसर बताओ। एक इलेक्शन है, a person win over another person by marginal difference of 800 votes. ठीक है, 800 वोट के डिफरेंस से जीत जाता है, which is 20% of total vote, और वो भी बोलता है कि 20% है टोटल वोट का। In the election 10% of votes are invalid, find the valid vote. आपको ये बताना है वैलिड वोट क्या होगा। सब बहुत सिली मिस्टेक हो रहा है, क्या करूं? अब पूजा होगा मिस्टेक्स। देखो एक बात का हमेशा ध्यान रखना, सिली मिस्टेक्स होंगी, बट जो मिस्टेक्स होती है ना उसको बार बार रिपीट मत करो। अगर आपने एक बार गलती कर ली तो ध्यान रखो अगली बार से ये गलतियां ना हो। Arithmetic को इसीलिए तो वर्ड प्रॉब्लम बोलते हैं हम लोग, कि वर्ड्स के ऊपर आपको फोकस करना है। अगर वर्ड्स सही से रीड कर लिए तो सिली मिस्टेक्स कम हो जाती है। ठीक है, ओके, यहाँ पर आंसर देगा। ये तो आसान सा मासूम सा सवाल है, अगेन एकदम चिरकुट है, है ना, कि सर देखो ऐसा है कि 20% ऑफ टोटल का वैल्यू दे रखा है, 20% of total equal to 800, तो यहां से अगर 1% का वैल्यू निकालेंगे तो 40 हो जाएगा, और अगर हम लोग 100% का वैल्यू निकालते हैं दैट इज टोटल वोट, वो हो जाएगा 4000। 4000 टोटल वोट है, इसमें से 10% इनवैलिड है, तो 4000 का 10% 400 होता है, 400 इनवैलिड को माइनस कर दिया तो वैलिड हो जाएगा 3600, 3600। Option number fourth is the right answer of this सवाल। है ना आसान, एकदम इजी क्वेश्चन था ऑप्शन। अब ये 4000 का अगर 10% कम करना है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, अगर आप बोलते हैं सर माइनस नहीं करना है तो 90% निकाल दो, 4000 का 90% निकालोगे, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस सौ, तब भी आपका आंसर यहाँ पर आ जाता है। ठीक है, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाते हैं। बट नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले अभी तक क्लास में अटेंडेंस मार्क नहीं हुई है आप लोगों की, तो फटाफट जल्दी से अटेंडेंस मार्क करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। कोई गलती नहीं होना चाहिए, विदाउट एनी मिस्टेक अगले सवाल का आंसर आप सभी का आ जाना चाहिए। अच्छा, इसके ऊपर एक स्टार लगा देते हैं। ये भी उन सवालों में से जो कई बार आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है।
क्या दिया है इस बार सवाल में? सवाल में बोला गया है a reduction of 30% in the price of sugar enable a customer to buy 2 kg more for rupees 800, what is the reduced price per kg of sugar? अच्छा, क्या होगा answer? Vanshika very good morning, late हो गए, पूरे 13 मिनट लेट हुए आप। 150 सबसे पहला आंसर है पंकज का, पंकजनी का आंसर 150 है। अच्छा, वो लाइब्रेरी जा रहे थे, नया का 150। लेट से देखते हैं क्या 150 इस सवाल का सही उत्तर हो सकता है। दोस्तों अगर इस सवाल की बात की जाए, देखो बेसिक तरीका यही होता है कि अगर हम लोग सपोज कर लेते हैं कि price of sugar X rupees पर केजी है, ठीक है, और आपके पास जेब में 800 रुपए हैं, तो आप कितनी क्वांटिटी परचेज करेंगे? आप बोलेंगे सर 800 रुपए में एक्स रुपीज पर हिसाब के पर केजी के हिसाब से इतनी क्वांटिटी परचेज करेंगे। भाई 800 रुपये है और इतना खरीदना है, मतलब इतने रुपीज प्राइस है, 800 डिवाइड बाय प्राइस क्वांटिटी आ जाएगा, क्वांटिटी आ जाएगा, क्योंकि आप इस बात को जानते हैं price into quantity equal to total amount हो जाता है। बात सिंपल सी है। तो टोटल अमाउंट को डिवाइड कर देंगे प्राइस से तो क्वांटिटी मिल जाएगी। अब आपने प्राइस को 30% कम कर दिया तो अब आप कितना खरीदोगे? 800। प्राइस को 30% कम कर दिया मतलब सेवन एक्स बाई टेन हो जाएगा, और इन दोनों का जो डिफरेंस बन रहा है वो टू के जी आ जाएगा, है ना। तो ये है आम जिंदगी। अगर आप इस तरीके से इस सवाल को डील करते हैं तो डेफिनेटली टाइम तो लगेगा, इक्वेशन बनाने में ही टाइम लग जाता है, सॉल्व करना तो बात की बात है। बट सर इस सवाल को अगर हम लोग ऐसे बना दे तो कैसे? सुनो, अभी हमने देखा प्राइस में क्वांटिटी का मल्टीप्लाई करते हैं टोटल अमाउंट रहता है, और अगर टोटल अमाउंट को सेम रखना है और आप प्राइस को बढ़ाएंगे तो क्वांटिटी को कम करना होगा। इसका मतलब सर प्राइस और क्वांटिटी एक दूसरे के दुश्मन है। दुश्मन का मतलब क्या हो जाएगा? अगर आप प्राइस को इंक्रीज करेंगे तो क्वांटिटी कम हो जाएगी, बस इतनी छोटी सी बात है। प्राइस को बढ़ाया क्वांटिटी कम, क्वांटिटी को बढ़ाया प्राइस कम, सिंपल। अब देखो प्राइस कितना बढ़ा रहे हो आप, प्राइस को हम लोग क्या कर रहे हैं, रिड्यूस कर रहे हैं, मतलब प्राइस को हम लोग 10 से 7 कर रहे हैं, बोल सकते हैं 30% कम किया तो प्राइस का रेशियो हो गया टेन इस टू सेवन, क्वांटिटी का रेशियो हो जाएगा सेवन इस टू टेन। इतना क्लियर? अब आप देखेंगे सर क्वांटिटी जो हमारी है वो इंक्रीज हो रही है 3 यूनिट से, हमारे अकॉर्डिंग 3 यूनिट, बट सवाल बोलता है नहीं भैया 2 किलोग्राम से इंक्रीज करो। आपने बोला ठीक है, 3 यूनिट का वैल्यू 2 किलोग्राम। अब आपको क्या बताना है, रिड्यूस प्राइस बताना है। तो रिड्यूस प्राइस मतलब 800 रुपए में आप कितने किलोग्राम खरीद रहे हैं।
आठ सौ रुपये में कितने किलोग्राम खरीद रहे हैं, क्वांटिटी निकालना है। अब रिड्यूस प्राइस ही हो जाएगा, तीन यूनिट का वैल्यू दो तो दस यूनिट का वैल्यू ट्वेंटी बाई थ्री हो जाएगा, लिख देते हैं दस यूनिट का वैल्यू हो जाएगा twenty by three K G. That means अभी आप इतना परचेस कर रहे हो तो ट्वेंटी बाई थ्री से डिवाइड कर दिया सर, ट्वेंटी से कैंसिल किया, चालीस, चालीस में तीन का मल्टीप्लाई किया, एक सौ बीस, वन ट्वेंटी, ऑप्शन नंबर फिफ्थ। मतलब देखो अगर रेशियो मेथड आप जानते हैं तो दो लाइन का सवाल था, ठीक है, बट अगर ऐसे करना चाहेंगे तो हम लोगों को टाइम डेफिनेटली लग जाता है। अच्छा, एक और बात का हमेशा ध्यान रखना कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। अगर आपसे रिड्यूस प्राइस पूछा गया है तो आपका आंसर वन ट्वेंटी होगा। अगर सवाल में पूछा जाता कि ओरिजिनल प्राइस क्या था तो ओरिजिनल प्राइस कैसे निकालते, तीन यूनिट का वैल्यू दो, सात यूनिट का वैल्यू फोर्टीन बाय थ्री हो जाएगा। फोर्टीन बाय थ्री में आप लोग आठ सौ रुपए में फोर्टीन बाय थ्री परचेज कर रहे थे तो ये आपका ओरिजिनल प्राइस हो जाएगा चौबीस सौ बट्टा चौदह, ये आपका ओरिजिनल प्राइस हो जाएगा। इज दैट क्लियर? क्या सभी को समझ में आया? कल अगर सवाल ऐसा बन जाता है कि ओरिजिनल प्राइस निकालो तो ओरिजिनल प्राइस बनेगा चौबीस सौ बट्टा चौदह, बट अगर रिड्यूस प्राइस पूछा है तो आपका आंसर वन ट्वेंटी आ जाएगा। मेरे ख्याल से अगर ये सवाल आता है तो आप सभी बीस से तीस सेकंड में बना सकते हैं और ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको देखने को मिल सकता है। जब एग्जामिनेशन दे रहे होंगे और ये सवाल आपके सामने आएगा तो डेफिनेटली आपको मेरी याद जरूर आएगी, ठीक है। ओके, चलिए आगे मूव करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल ये रहा आप सभी के सामने और इसका उत्तर बताओ क्या होगा। क्रांतिकारी सवाल है। अच्छा, अगर आप में से किसी को लगता है कि सर सवाल स्किप करना चाहिए, कमेंट कर सकते हैं। Article P and Q were sold at 20 and 25% discount respectively. The cost price of both the article was same. Find the ratio of the mark price of article P and Q respectively. If the profit earned on article P and Q was 12% and 45 by 2% respectively. बताओ क्या होगा इसका आंसर। अब यहां पर कॉस्ट प्राइस से सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस से मार्क प्राइस पर कैसे जाना है वो आपको पता होना चाहिए। कॉस्ट प्राइस से सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस से मार्क प्राइस, मे बी भी ऐसा नहीं होता, मे बी करके थोड़ी आंसर करेंगे, जो है वो बताओ आप, ठीक है। देखो एक लाइन में बनाने की कोशिश करते हैं, सीमा का कहना है सर स्किप करेंगे, स्किप वैसे नहीं करना था। मेरे को ये बताओ कि एक आर्टिकल पी है, एक आर्टिकल यू है, ये तो लिख दोगे, इसमें दिक्कत नहीं है। दोनों का कॉस्ट प्राइस सेम है, मैंने बोला इसका हंड्रेड है और इसका भी हंड्रेड ले लेते हैं, नो प्रॉब्लम, नहीं प्रॉब्लम सर। अब देखो अगर आप पहले वाले को बेचते हो तो 12% का प्रॉफिट है, मतलब 12% बढ़ा दो, एक सौ बारह बट्टा सौ हो जाएगा, ठीक है, यही होगा। और इसको 45 बाई टू परसेंट बढ़ाएंगे तो 100 प्लस 45 बाई 2 डिवाइड बाई 100 अगर करोगे तो दो सौ पैंतालीस बट्टा दो हो जाएगा। इसको लिखेंगे दो सौ पैंतालीस बट्टा टू हंड्रेड, ये इंक्रीज कर दिया है। अब ये सेलिंग प्राइस मिल गया हम लोगों को, बात आई समझ में। अगर इसको 12% प्रॉफिट भी बेचेंगे तो 112 बाई 100 होगा, और इसको अगर आप 45 बाई 2% प्रॉफिट भी बेचेंगे दैट मीन्स 22.5% प्रॉफिट भी बेचेंगे तो 122.5 हो जाएगा। अब 122.5 को आप ऐसा लिख सकते हो 245 बाई 200। अब आगे बढ़ते सर, ये क्या है सर, ये सेलिंग प्राइस है, और ये क्या है, ये भी सेलिंग प्राइस है। अब देखो मार्क प्राइस पे डिस्काउंट देने के बाद सेलिंग प्राइस मिला होगा, मतलब पहले वाले पे आप 20% का डिस्काउंट दिए तो ये 80% का वैल्यू हो गया, ये 80% हो गया, डिस्काउंट के बाद सेलिंग प्राइस 80 हुआ और आपको निकालना है 100, तो 100 का मल्टीप्लाई डिवाइड बाय 80। क्या ये क्लियर है? ये जो वैल्यू है मेरे भाई वो सेलिंग प्राइस है, और सेलिंग प्राइस डिस्काउंट के बाद 80% बनता है, मतलब 80% का वैल्यू पता है और हमको 100% निकालना है तो 100 का मल्टीप्लाई डिवाइड बाय 80। सिमिलर यहां पर देखो आप लोग, मार्क प्राइस निकालना है मतलब 100 निकालना है, और हमको पता है कि जो सेलिंग प्राइस है वो कितना है, 25% कम, दैट मीन 75 होगा। बस इसको सिंप्लीफाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। एक लाइन में सवाल बन जाता है, ठीक है। अब देखो ये कॉस्ट प्राइस का तो कोई रोल ही नहीं है क्योंकि दोनों का सेम है, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। 100 से कैंसिल किया 2 हो जाएगा, और कुछ कैंसिल 100 से ये 100 भी कैंसिल हो गया सर, और क्या कैंसिल कर सकते हैं, 5 से कैंसिल करेंगे 16 हो जाएगा, 5 से कैंसिल किया 15 हो जाएगा, ठीक है। और ये 15 से कैंसिल हो सकता है, 5 से तो कैंसिल हो सकता है, 5 दिया 15, पाँच चौका बीस, पाँच नाम पैंतालीस, फोर्टी नाइन हो गया, 3 हो गया, और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा है सर। तो इधर बन जाएगा 112 इंटू तीन और इधर बन जाएगा फोर्टी नाइन इंटू सिक्सटीन। चार से कैंसिल करते हैं सर, चार दूना आठ, चार आठ बत्तीस into three equal to forty nine into four, सात से कैंसिल किया, सात चौक अट्ठाईस, सात से सात उनपचास, और चार से चार को कैंसिल किया तो हमारा जो रेशियो आ जाएगा three is to seven, option number fifth none of this सवाल का आंसर यहाँ पर बन जाता है। 3 रहेगा ना, कुछ छूटा तो नहीं, अच्छा ये 2 छूट गया है, सिक्स इज टू सेवन आ जाएगा दोस्तों। ये अपना 2 रह गया था ना, पक्का रह गया था, एक बार देख लेते हैं, 3 को ही ले गए थे, यस सिक्स इज टू सेवन हो जाएगा दोस्तों। ये 2 जो है उसको भी इधर ले आते हैं, उसको भी इधर लिख देते हैं, six is to seven, option number 1 is the correct answer of this सवाल। क्या आप सभी को ये सवाल दिमाग में जा चुका है?
बात को समझना, मतलब एक लाइन को हमको सिंप्लीफाई करना है, बट ये लाइन जो लिखना है ना इसमें टाइम लग सकता है। अगर आपको कॉस्ट प्राइस दे रखा है, सेलिंग प्राइस निकालना है तो डायरेक्टली ऐड करेंगे, सेलिंग प्राइस आ जाएगा। बट सर डिस्काउंट दे रखा है, अब देखो डिस्काउंट दे रखा है मतलब हम बोल सकते हैं कि 80% का वैल्यू पहले वाले को लेके समझते हैं कि 100 इंटू 112 बाय 100 है, बट आपको निकालना मार्क प्राइस, तो मार्क प्राइस कितना होगा, 100 होगा। तो आप अगर 100 लेंगे तो 100 का वैल्यू कितना हो जाएगा, 100 into 112 by 100 into 100 by 80। कहने का मतलब बहुत सिंपल सा है, अगर आप 100 का वैल्यू निकालना चाहते हो तो 100 से मल्टीप्लाई कर दो, 80 का वैल्यू पता है तो 80 को डिवाइड में लिया। जिसका वैल्यू कैलकुलेट करना होता है उसको मल्टीप्लाई में लिखते हैं और जो वैल्यू हमको पता है उसको डिवाइड में लिख देते हैं। ठीक है, तो यहां से आपका सवाल बनाना आसान हो जाएगा। और अगर ये अप्रोच आपको नहीं पता है तो I think एक एक चीजों को कैलकुलेट करके फिर रेशियो निकालने में टाइम ज्यादा लग जाएगा, क्योंकि आप देखो अगर यहाँ पर 100 का 112 बाय 100 निकालेंगे तो ठीक है, फिर 112 का 100 बाय 80 निकालेंगे, कैलकुलेशन में टाइम, फिर यहाँ पर कैलकुलेशन करेंगे, यहाँ तो और भी ज्यादा टाइम लगेगा। तो अगर इंडिविजुअल निकाला फिर आपका डेसिमल में आएगा, डेसिमल के बाद फिर डिवाइड करोगे, फिर रेशियो निकालोगे, टाइम बहुत ज्यादा लग जाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला सवाल ये रहा और इसका उत्तर बताएंगे क्या बनेगा। Profit earned by company is distributed among manager and support staff in the ratio of three to five. ठीक है, if the number of manager is 60 and the number of support staff is 100 and the amount received by each manager is 40,000, manager को जो अमाउंट मिलेगा वो 40,000 है, टोटल अमाउंट ऑफ प्रॉफिट क्या होगा? सवाल में केवल लैंग्वेज है मेरे भाई, लैंग्वेज के अलावा कुछ भी नहीं है। इस सवाल में लैंग्वेज को ठीक से इंटरप्रिएट करना है आप लोगों को, और अगर वो कर दिया तो सवाल 20 सेकंड में सॉल्व हो जाएगा। मान्या का बहुत जल्दी से आंसर आ गया, शिवम, मान्या, आराध्या, वंशिका, तनु। यार सिंपल है, देखो मैनेजर को टोटल प्रॉफिट कितना मिलेगा, ईच मैनेजर गेट 40,000, टोटल मैनेजर 60 है, तो मैनेजर को टोटल पैसा कितना मिलेगा, 60 इंटू 40,000, यही पैसा क्या मिल जाएगा, मैनेजर को मिल जाएगा। अब मैनेजर को प्रॉफिट में से पैसा मिला है, प्रॉफिट हमने एज्यूम कर लिया पी, और ये प्रॉफिट को डिवाइड किया गया 3 और 5 की रेशियो में, तो मैनेजर को मिल रहा है 3 आउट ऑफ 8, बोल सकते हैं। मैनेजर को जो प्रॉफिट में से पैसा मिल रहा है वो थ्री बाय एट हो जाएगा, तो P into three by eight equal to sixty into forty thousand, खत्म। अब खत्म कर दो इसको, 3 से कैंसिल किया 20 हो जाएगा, आठ दूना सोलह चौक चौसठ, तो प्रॉफिट होगा 64, आगे 1 2 3 4 5 जीरो लगा देना है, 64 लाख। ऑप्शन नंबर 2, ऑप्शन 2 इस सवाल का एकदम सही उत्तर हो जाएगा।
आंखों ही आंखों में बना दिया इसको, वेरी गुड। पायल क्या पूछना चाह रहे हो आप सर, प्लीज बता दो। पायल का कहना है टेलीग्राम ग्रुप के लिए क्या सर का, एनीबडी टेल मी। पायल टेलीग्राम के लिए banking wallah टेलीग्राम चैनल है, क्वांट banking wallah भी चैनल है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी, दोनों में आपको पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला सवाल दोस्तों ये रहा आपके सामने, सवाल का आंसर क्या बनने वाला है ये आपको बताना है। Rohit bought a mobile phone for rupees fifteen thousand, he mark up the price of phone forty percent and sold Karan twenty percent discount. If Karan then sold the phone to Shreya at 10% profit, what was the discount offered by Karan provided the mark price of phone was the same as Rohit had marked? ये भी प्यारा क्वेश्चन है, प्रॉफिट एंड लॉस का सवाल। ठीक है, बताओ क्या होगा इसका आंसर। एक मिनट के अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए, विद इन अ मिनट। इस सवाल को वैसे फ्रैक्शन मेथड से भी बनाया जा सकता है, पता है। शिवम का कहना है बी होगा सर आंसर, बी होगा। कुमकुम का भी कहना है सर बी होगा। ओके चलिए आ जाइए, लेट्स सी देखते हैं क्या आप चल रहा है सवाल में। क्वेश्चन में पहले तो ये देखते हैं रोहित ने मोबाइल फोन खरीदा पंद्रह हजार रुपए में, रोहित ने खरीदा पंद्रह हजार रुपए में, फिफ्टीन थाउजेंड, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बोला ही markup the price of phone by forty percent, forty percent mark up कर दिया, फोर्टी परसेंट का वैल्यू कितना होता है, टू फिफ्थ होता है, तो पांच में दो बढ़ा दिया, पांच में दो बढ़ा दिया मतलब सेवन बाय फिफ्थ कर दिया, that is mark price for Rohit. तो मार्क प्राइस अगर आप निकालेंगे तो ये हो जाएगा twenty one thousand, twenty one thousand MP हो जाएगा, एमपी का मतलब मार्क प्राइस। ठीक है sir. And sold it to the Karan twenty percent discount. अब ये जब करण को बेचेगा तो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पर बेचेगा, ट्वेंटी परसेंट का मतलब फोर बाय फाइव डायरेक्ट लिख दे, ट्वेंटी परसेंट वन बाय फाइव, पांच में एक गया चार बट्टा पांच, तो इसको सॉल्व कर देते, पांच से कैंसिल के पांच चौक बीस, बचेगा एक, four two double zero into four, that means one six eight double zero. इतने में इसने क्या कर दिया, करण को दे दिया। करण को बेचा सोलह हजार आठ सौ में। अब करण ने श्रेया को टेन परसेंट प्रॉफिट में बेचा, टेन परसेंट प्रॉफिट का मतलब इलेवन बाय टेन। श्रेया को कितने में बेचा सर, इसने श्रेया को बेचा है अठारह हजार चार सौ अस्सी रुपए में। That is the selling price for Shreya. Shreya के लिए सेलिंग प्राइस है ये, जो प्राइस है ये श्रेया के लिए सेलिंग प्राइस का मतलब श्रेया को सेल कर रहा है तो श्रेया के लिए कॉस्ट प्राइस रहेगा। ठीक है, श्रेया को इतने में बेचा है। ठीक है, अब आपको ये बताना है कि श्रेया को कितना डिस्काउंट मिला है अगर रोहित का जो मार्क प्राइस था वही मार्क प्राइस हम लोग रखते हैं। मतलब रोहित का मार्क प्राइस कितना था मेरे भाई, इक्कीस हजार था। अब इक्कीस हजार वाला आर्टिकल अगर श्रेया को अठारह हजार चार सौ अस्सी में जा रहा है तो डिस्काउंट परसेंट निकाल सकते हो। यस, रेशियो चाहो तो रेशियो निकाल दो, बट देखो रेशियो डिवाइड हो रहा है क्या, सात दूना चौदह, चार सात छः बयालीस, यस, तो रेशियो निकाल देते हैं। ये मार्क प्राइस हो गया और ये सेलिंग प्राइस हो गया। जीरो से जीरो कैंसिल किया, चार से कैंसिल, सात से कैंसिल किया तीन सौ हो गया, सात से कैंसिल किया सात दूना चौदह, सात छः बयालीस, सात चौक अट्ठाईस, और कुछ कैंसिलेशन चार से हो जाएगा, नहीं सर चलो इसको ही रख देते। तीन सौ वाला दो सौ चौसठ में, मतलब छत्तीस रुपए का डिस्काउंट किस पर, तीन सौ पर इंटू हंड्रेड। क्या आ रहा है मेरे दोस्तों डिस्काउंट परसेंटेज, बारह प्रतिशत, ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट जा रहा है, नन ऑफ दिस आंसर आ रहा है। ठीक है, एक और बार एक्सप्लेन करने की जरूरत है कि यहाँ पर देखो सिंपल सा सवाल था, पंद्रह हजार का रोहित ने खरीदा, उसको मार्कअप करके इक्कीस हजार कर दिया। अब जैसे ही इक्कीस हजार मार्कअप कर दिया, उसके बाद उसने बोला कि इसने ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पर किसको बेच दिया है सर, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पर इसने अपने दोस्त करण को बेच दिया है। तो ट्वेंटी परसेंट जब डिस्काउंट निकाला तो four two double zero into eight one six eight double zero हो गया। अब सोलह हजार आठ सौ का किसको मिल गया था, करण को मिल गया था, बट करण ने श्रेया को टेन परसेंट प्रॉफिट पर बेचा है। तो सोलह आठ सौ का टेन परसेंट बढ़ाएंगे तो आपको मिल जाएगा अठारह हजार चार सौ अस्सी, अठारह हजार चार सौ अस्सी हो गया है। अब सुनो बात को, जो मार्क प्राइस रोहित का था वही मार्क प्राइस को अगर हम लोग रखते हैं तो श्रेया को डिस्काउंट कितना मिला है, इक्कीस हजार वाला आर्टिकल अठारह हजार चार सौ अस्सी में जा रहा है। तो डिस्काउंट परसेंटेज निकालने के लिए आप लोग रेशियो निकाल सकते हैं, या फिर इक्कीस हजार में से अठारह हजार चार सौ अस्सी को माइनस करो, वो इक्कीस हजार का कितना परसेंट है वैसे निकाल दो, टाइम लगेगा। तो रेशियो से अगर कैलकुलेशन किया जाएगा तो हमारा आंसर जल्दी आ जाएगा। ठीक है, ओके सर, हंड्रेड मान के बना सकते हैं क्या? हंड्रेड क्यों मानोगे पहले ये बताओ। अगर आपको कॉस्ट प्राइस ऑलरेडी गिवन है, मेरी बात को सुनो, वैसे हंड्रेड मान के भी करोगे तो काम तो हो जाएगा क्योंकि आपको परसेंटेज में पूछा है, बट अगर पंद्रह हजार दे रखा है तो पंद्रह हजार से कैलकुलेशन मेरे ख्याल से आपके लिए इतना टफ नहीं है, वैसे भी कर सकते हो। और अगर आप हंड्रेड परसेंट लेना चाहते हो कॉस्ट प्राइस को, वैसे भी करोगे तब भी यही आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। पूनम का आंसर आ गया था बारह परसेंट, वेरी गुड पूनम। अगला सवाल ये रहा और इसका आंसर बताओ। दिखने में क्रांतिकारी सवाल है, लेट्स सी देखते हैं कि आप लोग इस सवाल को बना पाते हैं। देखो क्या बोला है, A run X metre, B run Y metre, C run Z metre, such that X Y Y Z का रेशियो आपको दे रखा है। तो total number of run scored by A B C six thirty दे रखा है। What is the total number of run scored by each person approximate. अभी आपको ये देखकर लग रहा है कि सर रेस का क्वेश्चन है, तो रेस का क्वेश्चन नहीं, रेशियो का क्वेश्चन है। ठीक है, ये सवाल जो है वो किसका है सर? ये सवाल आपका रेशियो का एकदम सिंपल सा सवाल है। बस यहाँ पर एक चीज दे दी, अप्रोक्सीमेट निकालना है। arithmetic में आपको अप्रोक्सीमेट आंसर कैलकुलेट करना है। चलो सर लास्ट क्वेश्चन को फ्रैक्शन से बता दीजिए। बेटा लास्ट क्वेश्चन को हमने फ्रैक्शन से तो किया है, seven by five, four by five, eleven by ten, ये फ्रैक्शन से ही हुआ है। ठीक है, आ जाइए इस सवाल को देखते हैं। देखो आपको ना एक्स और वाई का रेशियो गिवन है, वाई और जेड का रेशियो गिवन है, यही रेशियो गिवन है। एक्स एंड वाई का रेशियो भी तीन दो का है और वाई और जेड का रेशियो भी तीन दो का है। क्या आप यहाँ पर कंबाइंड रेशियो निकाल सकते हैं? कंबाइंड रेशियो निकालने के तीन तरीके हैं, या तो आप बैलेंस कर दो, या फिर शिफ्टिंग कर दो, या फिर रिवर्स एंड मेथड लगा दो। तो y दोनों में कॉमन है, y को अगर इक्वल किया जाए, तीन का मल्टीप्लाई नाइन, तीन का मल्टीप्लाई छः, तीन का मल्टीप्लाई दो का मल्टीप्लाई चार हो जाएगा, यही हो जाएगा। ठीक है सर, ये कंबाइंड रेशियो आ गया दोस्तों। अगर मैं तीनों का एडिशन करता हूं तो छह चार दस उन्नीस यूनिट आ जाएगा। उन्नीस यूनिट का वैल्यू सवाल में छह सौ तीस दे रखा है, यही दिया है ना, एक्स वाई वाई जेड छः सौ तीस हो जाएगा। ठीक है सर, ओके। नौ छः पंद्रह और चार उन्नीस, तीन तिया नौ, तीन दूना छः, दो दूना चार। ठीक है, तो एक यूनिट का वैल्यू यहाँ से निकाले अगर हम लोग, तो वन यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, उन्नीस एकम सॉरी उन्नीस से कैंसिल किया तो उन्नीस तिया सत्तावन, बचेगा कितना सर, बचेगा यहाँ पर सत्तावन कर दिया तो बचेगा छः, उन्नीस तिया सत्तावन। अप्रोक्सीमेट पूछा है तो अप्रोक्सीमेट थर्टी थ्री ले सकते हैं। एक यूनिट का अप्रोक्सीमेट वैल्यू जो बनेगा वो थर्टी थ्री हो जाएगा, थर्टी थ्री अप्रोक्सीमेट आप कैंसिल करोगे तो अप्रोक्सीमेट थर्टी थ्री होगा। अब अगर x का वैल्यू निकालना है तो नाइन इंटू थर्टी थ्री हो जाएगा, नौ तिया सत्ताईस क्रिया नौ तिया सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस टू नाइन्टी सेवन, और यहाँ पर इससे मल्टीप्लाई करेंगे छः तिया अठारह, छः तिया अठारह वन नाइन्टी एट, और चार तिया बारह, चार तिया बारह वन थर्टी टू। इसमें से तो अपना आंसर कोई भी नहीं दिख रहा है ना। None of this is the correct answer of this सवाल। सवाल का सही उत्तर क्या बन जाएगा, नन ऑफ दिस हो जाएगा। यहाँ पर एक्स वाई वाई जेड का रेशियो तीन दो तीन दो दे रखा है, तीन तिया नौ, तीन दूना छः, दो दूना चार, चार हो गया, नौ छः पंद्रह चार उन्नीस, एक यूनिट का वैल्यू हमने निकाला। ठीक है, ठीक ठीक ठीक। तो अप्रोक्सीमेट आपका आंसर जो बन रहा है दोस्तों नन ऑफ दिस ही बनेगा, ऑप्शन नंबर फिफ्थ। यहाँ पर बस मैं यही देख रहा था कि किलोमीटर या मीटर का कुछ लफड़ा ना हो जाए, बट यहाँ पर तो कोई यूनिट ही नहीं दे रखी है, और अगर यूनिट नहीं दे रखी है तो कुछ भी दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, ओके सर, ये क्वेश्चन एक बार कर चुके हैं क्लास में, नहीं बन सकेगा। ये क्वेश्चन मैंने अभी तक क्लास में डिस्कस तो नहीं किया है, ये क्वेश्चन आज तक मैंने क्लास में डिस्कस नहीं किया है, पहली बार मैंने यूट्यूब पर डिस्कस किया है, तो ये क्वेश्चन आप इसके पहले नहीं किया है। अगला सवाल ये रहा, इसका आंसर बताओ।
हाँ, a group of students want to gift book of rupees five two double zero to their teacher. जैसे आप लोग भी कई बार गिफ्ट देते हो ना टीचर को, तो वैसे ही ये भी लोग सोच रहे थे कि टीचर को गिफ्ट दिया जाए। If the boy offer to pay 40% more than the girls, boys बोल रहे हैं कि भाई हम गर्ल्स से 40% ज़्यादा देंगे, अच्छी बात है। An external sponsor give twice the boys contribution, how much should the boys donate? कितना पैसा बॉयज ने, ये डोनेट नहीं लिखना चाहिए, डोनेट थोड़ी कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट लिखना चाहिए, ठीक है। एनीवे कोई बात नहीं, आप बताएंगे क्या होगा इसका आंसर। बॉयज ने कितना पैसा कंट्रीब्यूट किया होगा? 1400, 1400। सर आप टीम को बोल दीजिए, अच्छी, हाँ बोल दिया, ऑलरेडी कन्वे कर दिया शिवम आपका इन्फॉर्मेशन, डोंट वरी। चलो आ जाओ, लेट्स सी देखते हैं। ये सिंपल सवाल था, मतलब अब तक का सबसे इजी सवाल था। देखो ये लिखा बॉयज, ये लिखा गर्ल्स। अब बॉयज है ना गर्ल्स से 40% ज्यादा दे रहा है। 40% का वैल्यू कितना होता है दोस्तों? 40% इक्वल टू टू बाय पाँच में दो इंक्रीज कर दो, मतलब गर्ल्स अगर 5 रुपए देंगी तो बॉयज 7 रुपए देंगे। एक्स ले लो ताकि कंफ्यूजन ना रहे। बॉयज अगर गिफ्ट के लिए सेवन एक्स रुपीज कंट्रीब्यूट करते हैं तो गर्ल्स करेंगी फाइव एक्स, और जो स्पॉन्सर कर रहा है वो बॉयज का डबल स्पॉन्सर करेगा, फोर्टीन एक्स स्पॉन्सर करेगा। तो टोटल देख लेते हैं कितना बन रहा है, 21 और 5 26। टोटल अमाउंट हमारे अकॉर्डिंग ट्वेंटी सिक्स एक्स है, सवाल के अकॉर्डिंग 5200 रुपए है। कितना है? फाइव टू डबल जीरो रुपीज। तो 26 से कैंसिल किया, एक्स का वैल्यू हो गया 200 रुपए, एक्स का वैल्यू 200 है, बॉयज का वैल्यू 1400 रुपए। 1400 इज द करेक्ट आंसर। और आप सभी का इस बार आंसर तेजी के साथ करेक्ट भी आ चुका था, बहुत शानदार, अति उत्तम। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसका आंसर क्या बनेगा दोस्तों? यहां पर अगर सवाल देखा जाए, a man leave 10,000 rupees to be divided among 3 son, 4 daughter and 2 nephew. If each daughter received 3 times as much as each nephew and each son received twice as much each nephew, how much does each daughter receive? हर एक बेटी को कितना पैसा मिलेगा? Each daughter received how much amount? Nisha ATI अति उत्तम मतलब बहुत शानदार, अति उत्तम का मतलब बहुत शानदार होता है, साइड में हो जाते हैं, ठीक है। आरती कुमारी का आंसर है ऑप्शन नंबर 4, गोल्डी का भी सी है, बी सी डी अलग अलग आंसर्स। चलो एक काम करें कि हम लोग ऐसा कर दे, देखो कितने पुत्र है, कितनी पुत्रियां हैं और कितने नेफ्यू है, ये लिख देते पहले। 3 पुत्र है, 4 डॉटर है और 2 नेफ्यू है, ये बात हमको क्लियर है। आगे बढ़ते हैं सर, देखते हैं। And if each daughter received 3 times तीन गुना रिसीव करेगी नेफ्यू का three time, and each son receive twice as much as each nephew, इसको दो मिलेगा। ठीक है, ये नंबर है और ये इंडिविजुअल का प्राइस है। मतलब टोटल पैसे में सन को टोटल कितना मिला, नौ यूनिट, इसको टोटल मिला आठ यूनिट, इसको मिला दो यूनिट। बट हमारा आंसर इस केस में अगर करते हैं तो तीन तिया नौ इंडिविजुअल मिल रहा है। If each daughter receive three time as much as nephew and each son receive twice much as as each nephew. तीन चार और दो, चार दूना आठ, तीन तिया नौ, नौ और आठ कितना बनेगा, नौ दस ग्यारह आठ, उन्नीस यूनिट बन रहा है। और उन्नीस यूनिट को अगर टेन थाउजेंड में डिवाइड करेंगे तो अपना आंसर तो डेसिमल में आ रहा है। ठीक है, इसको अगर हम लोग प्राइस को ऐसा कर देते हैं तो x ले लिया, इसको अगर ऐसे करके देखेंगे तो काम होगा क्या, बट बात तो वही हो जाएगी ना, टू एक्स और थ्री एक्स, तो ये मिलेगा nine x plus eight x plus two x equal to ten thousand rupees. क्या आप लोगों का भी आंसर डेसिमल में आ रहा है? एक बार कमेंट करके बताओ। अप्रोक्सीमेट बोला है क्या यहाँ पर? नहीं बोला है ना अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट तो नहीं बोला है, तो हमारा आंसर तो डेसिमल में आ जाएगा। क्या आपका आंसर भी डेसिमल में आ रहा है? सर डॉटर तीन है, डॉटर मैंने चार ले लिए, अच्छा डॉटर तीन है, यस यस यस, फिर करेक्ट है, यस यस यस, ये तीन है, ये भी तीन थे, नहीं डॉटर चार ही तो है, तीन का है, तीन सन चार डॉटर दो नेफ्यू, सही तो लिखा है। और each daughter received three times of nephew and each son received two times of nephew, सही तो है सब कुछ। अप्रोक्स आ रहा है ना, अप्रोक्सीमेशन का तो नहीं बोला, नन ऑफ दिस ही जाएगा भाई आंसर, क्योंकि अगर यहां पर टोटल अमाउंट निकालेंगे तो nine x plus eight x plus two x equal to जो बन रहा है वो उन्नीस एक्स बनेगा, उन्नीस एक्स का वैल्यू टेन थाउजेंड बनेगा, तो एक्स का वैल्यू टेन थाउजेंड बाय कितना बन जाएगा, नाइनटीन बन जाएगा। तो आपको निकालना था क्या, how much does each daughter received, daughter को मिल रहा है टू एक्स, तो यहां पर आप बोल सकते हैं ये आपको टू एक्स निकालना है, तो ट्वेंटी थाउजेंड डिवाइड बाय नाइनटीन सवाल का उत्तर हो जाएगा। और अगर यहां पर अप्रोक्सीमेशन दिया होता तो आपका आंसर अप्रोक्सीमेट निकाला जा सकता था, बट यहां पर अगेन जो आंसर है वो नन ऑफ दिस है। सर डॉटर रिसीव्ड थ्री टाइम्स, तो ये क्या लिखा है मैंने, सुनो एक एक लाइन में आपको बता देते हैं, ठीक है। A man leave ten thousand divided among son है, डॉटर है, ध्यान से सुन लेना, नेफ्यू है। सन को कितने हैं, तीन सन है, डॉटर कितनी है, चार है, और नेफ्यू कितने हैं, दो है। ये नंबर है, भाई साहब ये नंबर है ना। अब चलो प्राइस की बात करते हैं। Each daughter received 3 times as much as his nephew. Nephew को अगर x मिलेगा तो डॉटर को 3 टाइम्स मिलेगा, 3x। Is that clear? Nephew को अगर x मिलता है तो ओ हो हो, आई एम रियली सॉरी, आप सभी सही थे, यहां पर 3x आएगा ना, अप्रोक्सीमेट नहीं हो रहा है भाई। ये x है तो ये 3x होगा और ये 3x होगा, ये 2x होगा, इंडिविजुअल होगा। I am really sorry for that. Daughter को अपन इधर रख रहे थे, ये इधर हो जाएगा और इसलिए अपन आंसर नन ऑफ दिस कर रहे थे, नन ऑफ दिस नहीं होगा फिर आंसर। 6x हो जाएगा, 12x हो जाएगा, 2x हो जाएगा, 20x का वैल्यू 10,000, x का वैल्यू 500, x का वैल्यू 500। तो हमको निकालना था ईच डॉटर रिसीव्ड, ईच डॉटर रिसीव्ड 15। कितना आसान सवाल था, मतलब एक गलती और पूरा सवाल गलत हो गया था। ठीक है, शांति को पकड़िए सर। हाँ शांति मिल गई अभी तो, यही कब से बोल रहे थे सर। अच्छा मैं है ना, आप जब बोल रहे थे इसका, मैं इसको देख रहा था बार बार कि यहाँ पर हमारा 3 4 2 तो है, इसको देख लेते तो शायद इतना टाइम ही नहीं लगता। एनीवे चलो आगे बढ़ते जल्दी से। आप सभी को ये बात समझ में आ गई होगी और अप्रोक्सीमेट आंसर नहीं था इसका, ऑप्शन नंबर 4 ही आंसर था। अगला सवाल ये रहा, इसका आंसर बताओ। ये भी प्यारा सा क्वेश्चन है। अब इस सवाल को देखकर ये बताओ, क्या आप इस सवाल को स्किप करेंगे या सॉल्व करना चाहेंगे? A man ordered 8 pair of black and brown pair of shoes, socks. The price of black socks is 3 times that of brown pair. While preparing the bill, the clerk interchanged the number of black and brown pair by mistake, which increased the bill by 75%. Bill आपका 75% बढ़ गया है। The ratio of number of black and brown pair of stocks in original order was, बताओ क्या होगा इसका आंसर, क्या होने वाला है? रचित का कहना है सर कल वाला होमवर्क का क्वेश्चन ही गलत था। नहीं, क्वेश्चन का आंसर गलत तो नहीं था, मैं चेक करके उसका आंसर आपको कमेंट कर दूंगा। ओके रचित, मैं देख चेक करके आपको बता दूंगा दोस्तों उसको, ठीक है क्या है आंसर। लव यू जिंदगी का सबसे पहला आंसर बी आ चुका है, बी बोल रहे हैं। अब देखो ऐसा सवाल है ना, अगर आता है तो ध्यान से देखना किस तरीके से हम लोगों को बनाना है। सिंपल सी बात है कि एक आदमी ने ऑर्डर किए ब्लैक और ब्राउन कलर की सॉक्स, ब्लैक और ब्राउन, ठीक है। अब अपने को क्वांटिटी पता नहीं पता, मैंने बोला ब्लैक वाली क्वांटिटी ए ले लो, ब्राउन वाली बी ले लो, टोटल 8 है वो हमको पता है, बट रेशियो हमने ए और बी ले लिया कि ब्लैक वाला ए है, ब्राउन वाला बी है। ये नंबर की बात है।
ठीक है। अब दोस्तों प्राइस की अगर बात की जाए तो प्राइस के बारे में बोला गया है the price of black socks is three times of brown, ये तीन गुना है ब्राउन का, ये रेशियो है। दोस्तों अगर मैं टोटल अमाउंट निकालना चाहता हूं तो क्या ए में थ्री को मल्टीप्लाई करके थ्री ए और बी में वन का मल्टीप्लाई करके बी, ये बोल सकता हूं, ये टोटल अमाउंट हो जाएगा। मतलब आपको इतना पैसा देना पड़ेगा, थ्री ए प्लस बी। इतना क्लियर है, सवाल खत्म हो चुका है। ये बात समझ में आई? अगर ब्लैक वाला ए नंबर है, ब्राउन वाला बी नंबर है, प्राइस का रेशियो थ्री टू वन है, प्राइस का रेशियो थ्री टू वन है, तो तीन into A total amount for black socks, one into B total amount for brown socks, तो ये आपको three A plus B total bill देना पड़ेगा। क्या यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है? पढ़ने में टाइम नहीं जाएगा, वैसे समझ में आ गया सवाल। इस टाइप का सवाल अगली बार दिखेगा तो आप जल्दी बना लेंगे। यहां तक क्लियर है, थम्स अप कर देंगे सर क्लियर है, सवाल फिर खत्म हो गया। अब बोलेंगे कैसे, देखो अब अगर इसको इंटरचेंज कर देंगे, इसको क्या कर देंगे, इंटरचेंज कर देंगे, या तो प्राइस को इंटरचेंज करो या आर्टिकल को इंटरचेंज करो, तो जैसे ही इंटरचेंज करेंगे तो न्यू अमाउंट क्या हो जाएगा, आप बोले सर न्यू अमाउंट जो हो जाएगा थ्री बी प्लस ए हो जाएगा। इंटरचेंज कर दो ना, बी की जगह ए, ए की जगह बी, इंटरचेंज हो गया, हो गया इंटरचेंज। उसने बोला कि अगर while preparing the bill the clerk interchange the number of black and brown pair, उसको इंटरचेंज कर दिया, हमने भी कर दिया, तो अब जो बिल है वो पिचहत्तर प्रतिशत बढ़ गया है, पहले हंड्रेड था तो वन सेवेंटी फाइव हो गया। बिल जो पहले था वो हंड्रेड था, तो बाद वाला बिल सेवेंटी फाइव परसेंट बढ़ गया है। सवाल खत्म, इसको सॉल्व कर दो। पचास से पच्चीस से कैंसिल किया चार, पच्चीस से कैंसिल किया सात, सात से मल्टीप्लाई किया twenty one A plus seven B equal to बारह बी प्लस चार ए। इक्कीस में से चार गया सत्रह ए इक्वल टू बारह में से सात गया पांच बी, तो यहां पर ए और बी का जो रेशियो बनेगा फाइव बाय सेवनटीन, और यही हमसे पूछा गया था, यही पूछा था the ratio number of black and brown, black and brown मतलब ए और बी का ratio five is to seventeen, correct answer हो जाएगा। क्या ये सवाल आप सभी के माइंड में जा चुका है, बस चुका है? मतलब देखो सवाल का कैलकुलेशन अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा नहीं है, सवाल को बस पढ़ने में टाइम लग सकता है। और अगर आप एक बार इस सवाल को बना लेते हैं तो बाद में भी बहुत जल्दी बनेगा। मतलब हर एक सवाल में आप बोलते हैं ना सर स्पीड नहीं बनता, स्पीड नहीं बनता है। अब आज से दस दिन बाद आप यही सवाल को फिर से उठाएंगे ना, आपको अपनी स्पीड दिखेगी, लिटरली दिखती है। जब आप एक ही सवाल को दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेते हैं तो वहां से स्पीड निकलती है, केवल कैलकुलेशन से स्पीड नहीं बनती है मेरे दोस्त, ठीक है। तो इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूं कि क्लास में जो सवाल बना रहे हैं आप उसको रिवाइज करो अच्छे से, उसका प्रैक्टिस करो। पीडीएफ आपको मिल रहा है, पीडीएफ को अपने पास रख लो, उसका रिवीजन करो, सेम टाइप का क्वेश्चन आपको दिखता है, बहुत जल्दी बनेगा, ठीक है। आगे मूव करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल दोस्तों ये रहा और इसका आंसर क्या होने वाला है।
सवाल में दिया गया है C can complete 40% of work in 5 days. C 40% work 5 दिनों में करता है, डी 35% वर्क 7 दिनों में करता है। Okay, how many days C and D together complete the work? C and D पूरा काम कितने दिनों में करेंगे? 40% का वैल्यू 5 है तो 100% का वैल्यू 12.5, 35% का वैल्यू 7 है, मतलब 5% बराबर कितना हो जाएगा 1, तो ये 20 दिन हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर तो आ गया होगा सभी का। सिंपल है ना, ए किसी काम को इतने दिनों में करता है, बी इतने दिनों में करता है, दोनों मिलकर कितने दिनों में करेंगे, यही तो पूछा है, बट पूछने का तरीका अलग है। ठीक है, आ जाओ। अगर सी 40% वर्क करता है 5 दिनों में, इसका मतलब सर क्या ये 100% वर्क करने में 40% करने में 5 दिन लग रहे हैं, तो 100% करने में वैसे डायरेक्ट 12.5 लिख सकते हो, बट अगर नहीं समझ में आता तो ऐसे कर लो, 25 का आधा 12.5, जब 25/2 लिख देते हैं, 25/2 डेज सी को लगेगा। सी कोई काम पच्चीस बट्टे दो दिनों में करता है, 25/2 डेज में करता है। अच्छा, डी के बारे में क्या बोला है सर? डी 35% काम 7 दिनों में करता है, तो 7 से कैंसिल करो, 5% काम बोल सकते हैं एक दिनों में कर रहा है, तो डी अगर 5% काम एक दिन में करता है तो 20 से मल्टीप्लाई कर दो, 20 से मल्टीप्लाई कर दो, 100% वर्क करेगा 20 दिनों में, खत्म। तो डी करेगा 20 दिनों में। एलसीएम ले लिया, 100 हो गया, 25 से डिवाइड किया 4 हो गया, और 25 से डिवाइड किया 4 हो जाएगा, 2 ऊपर जाएगा तो 8 हो जाएगा, और 20 से डिवाइड किया 100 को तो 5 हो जाएगा। हमारा जो कंबाइन करना है वो बनेगा 8 और 5 13, 13 से कैंसिल किया, तेरह सत्ते इक्यानवे, seven nine by thirteen days, seven nine by thirteen days, option number 1। क्या ऑप्शन नंबर 1 ही आपका आंसर था? Yes, option 1 correct answer बन जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इसका आंसर क्या बनेगा? अब सवाल में दिया गया है X Y and Z together complete a work for 6000 rupees. X can do it in 10 days, Y can do it in 12 days, Z can do it in 15 days. With the help of W, they complete the work in 4 days. Find the share of W. W का शेयर क्या होने वाला है? आप W को कितना पैसा देना चाहते हो? W को कितना पैसा देना चाहते? अब बेचारा कुछ आया है तो काम करे, कुछ पैसा दोगे या नहीं दोगे, डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप उसको देना चाहते हो नहीं देना चाहते हो। अगर ऐसा हुआ कि आप खुद ही सारा काम कर दोगे तो W के आने का कोई मतलब ही नहीं रहेगा और उस केस में W को 0 पैसा दिया जाएगा। आ, किसका कहना है? सीमा का कहना है। सीमा एकदम करेक्ट है, प्रीवियस क्वेश्चन है, सेवन नाइन बाई थर्टीन ही उसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, एक बार आप चेक जरूर कर लेना उसको। नहीं दोगे पैसा पक्का?
लालची इंसान हो आप लोग, फ्री में काम कर लिया। अच्छा ठीक, अच्छा फ्री में तो तब होता है ना जब उसने कुछ काम किया हो, देख तो लेते कि उसने कुछ काम किया भी है या नहीं किया है, ठीक है। एक्स किसी काम को 10 दिनों में करता है, वाई 12 दिनों में करता है और जेड 15 दिनों में करता है। सर एलसीएम लिया आप लोगों ने, 60 बन गया होगा, डिवाइड किया 6 बन गया, 5 बन गया और 4 बन गया, यही बना है 6 5 एंड 4 बन गया है। अब देखो अगर ये तीनों मिलकर काम करते हैं 6 4 10 15 यूनिट के हिसाब से, तो 4 दिन में कितना काम करेंगे सर? तीनों मिलकर 4 दिन में अगर काम करते हैं तो 60, जबकि ये बोल रहे तीनों के साथ डब्ल्यू भी मिला था, उसने भी काम किया था, तो ये बताओ अगर डब्ल्यू मिला था तो उसका काम कहाँ है? 4 दिन में ये तीनों मिलकर ही काम खत्म कर देते हैं। 4 दिन में 15 के हिसाब से इन तीनों ने ही काम खत्म कर दिया, मतलब डब्ल्यू आया और उसने आराम किया, कुछ भी नहीं किया। अब डब्ल्यू आकर अगर आराम करता है, कुछ करता ही नहीं है, तो क्या आप उसको पैसा देना चाहोगे? आप बोलेंगे क्यों दे सर, ठीक है। तो डब्ल्यू का आने का कोई सेंस नहीं था, और अगर डब्ल्यू के आने का कोई भी सेंस नहीं है तो हमारा आंसर 0 यहाँ पर हो जाएगा, हम डब्ल्यू को पैसा भी नहीं देंगे। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर ना हिंदी वाले पार्ट को रब कर देना भाई, मिस्टेक हुआ है शायद, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन का ही हिंदी यहाँ पर रिपीट कर दिया है, तो सारे बच्चे इंग्लिश में सवाल को पढ़ लेंगे। Anu and Babu can separately do a piece of work in 24 and 18 days respectively. They work together for 6 days, after which Babu was replaced by Charlie. If the work was finished in the next two, two by three days, then the number of days in which Charlie alone do the could do the work will be. अच्छा सवाल है ये भी, कैलकुलेशन के साथ है। हिंदी में मत देखना दोस्तों, क्योंकि हिंदी में प्रीवियस ही क्वेश्चन रिपीट हो गया स्लाइड में। पूजा एक बनिया वो भी नहीं दे जैसे मैं, अच्छा बिल्कुल नहीं दोगे। आ जाइए दोस्तों बनाते हैं सवाल को। अनु एंड बाबू सेपरेटली अगर काम करते हैं, अनु के साथ बाबू काम कर रहा है, अनु 24 दिनों में काम करती है और बाबू 18 दिनों में काम करता है, ठीक है। एलसीएम ले लेते हैं सर, तो छः चौक चौबीस, छः तिया अठारह, चार तिया बारह, छः बहत्तर, सेवेंटी टू एलसीएम हो जाएगा। चौबीस तिया बहत्तर, अठारह चौक बहत्तर, ये इनका एफिशिएंसी आ गया है। They work together for 6 days, चार तीन बारह के हिसाब से छः दिनों में, ये बारह के हिसाब से छः दिनों में काम किया, चौबीस अठारह। They work together for 6 days, चार तीन सात, ठीक है, सात के हिसाब से छः दिनों में इन्होंने 42 यूनिट काम कर लिया। 42 यूनिट काम खत्म हो चुका है। अभी कितना काम बाकी है? 30 यूनिट बाकी है।
तीस यूनिट काम बाकी है। अब ध्यान से समझना, अब ये जो बचा हुआ काम है इसको चार्ली को ले लिया गया और बाबू को हटा दिया गया। मतलब ये काम चार्ली और किसने किया होगा, अनु ने किया है, अनु प्लस चार्ली ने किया है। अनु प्लस चार्ली ने टू टू बाय थ्री डेज तक किया है, टू टू बाय थ्री मतलब एट बाय थ्री डेज तक, तो एट बाय थ्री डेज तक अनु ने किया होगा आठ यूनिट, तो थर्टी में से आठ यूनिट तो अनु ने किया है, तो चार्ली ने कितना किया होगा सर, चार्ली ने तीस में से आठ किया, बाईस यूनिट किया होगा। क्या ऐसे बोल सकते हैं ना हम लोग कि सर चार्ली ने बाईस यूनिट किया है, चार्ली ने बाईस यूनिट अगर काम किया है कितने दिनों में, सिक्स बाय थ्री डेज में, तो इसका मतलब तो ये हो गया है सिक्सटी सिक्स बाय सिक्स, चार्ली एक दिन में ग्यारह यूनिट काम कर देगा। और चार्ली अगर एक दिन में ग्यारह यूनिट काम करता है तो सेवेंटी टू यूनिट काम करने में चार्ली का जो टाइम लगेगा वो सिक्स सिक्स बाय इलेवन डेज हो जाएगा। क्या सभी का यही आंसर हो रहा है? यही आंसर आ रहा है। एक सेकेंड और चेक कर लेते हैं हम लोग। They work together for six days, दोनों ने साथ में छह दिन तक काम किया, बयालीस यूनिट काम स्वाहा। After which Babu replace by Charlie, अब बाबू और चार्ली काम करेंगे, बाबू को रिप्लेस कर लिया चार्ली ने, मतलब ए और सी काम करेंगे। तो हमने देखा सर ए का एफिशिएंसी तीन है, तीन की एफिशिएंसी से एट बाय थ्री डेज में आठ यूनिट काम किसने किया होगा, आठ यूनिट काम कर लिया ए ने। तो चार्ली ने कितना काम किया, तीस में से आठ गया, चार्ली ने बाईस यूनिट काम किया। अब चार्ली ने बाईस यूनिट काम किया सिक्स बाय थ्री डेज में, सॉरी एट बाय थ्री है ना, एट बाय थ्री डेज में, यहाँ पर mistake, I am really sorry, eight by three days, six by three थोड़ी होगा, एट बाय थ्री डेज, तो ये अपना हो जाएगा sixty six by eight. Sixty six by eight is the efficiency, but sixty six अगर आ रहा है तो अपना आंसर तो तेईस होगा ही नहीं, ठीक है। तो टोटल काम करवा लेते हैं, seventy two by sixty six by eight, दो से कैंसिल किया तैंतीस, दो से कैंसिल किया छत्तीस, छत्तीस में आठ का मल्टीप्लाई किया, आठ तिया चौबीस, चार अट्ठाईस डिवाइड बाय तैंतीस, ये हमारा आंसर होना चाहिए। क्या आप सभी का यही आंसर आ रहा है? Two eighty eight by thirty three is the answer, ठीक है। हाँ एट बाय थ्री था, सिक्स बाय थ्री नहीं था, सिक्स बाय थ्री तो डायरेक्ट दो लिख देते हैं, एट बाय थ्री था। तो बाईस यूनिट काम अगर एट बाय थ्री डेज में किया, तीन को ऊपर ले गए, sixty six by eight is the efficiency of C, और सी से बहत्तर यूनिट काम कराएंगे तो सिक्सटी सिक्स बाय एट हो जाएगा, छत्तीस बटा तैंतीस, आठ का मल्टीप्लाई किया अड़तालीस बचा चार, आठ तिया चौबीस, चार अट्ठाईस, two eighty eight by thirty three हो रहा है। तो थर्टी थ्री डिनोमिनेटर में है दोस्तों, यहाँ पर ट्वेंटी थ्री नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नन ऑफ दिस आएगा इस सवाल का आंसर।
ये आ रहा आप सभी का भी आंसर। चलिए तो नन ऑफ दिस आ रहा है, यस यस सर यही आ रहा मेरा, फिर इन सबको देखकर गलत कर दिया। अरे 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 चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो 288 by thirty three is the correct answer. और नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ आपके होमवर्क के लिए, होमवर्क नंबर वन, इसको आपको बनाना है। वैसे ये तो बना लोगे, इसको तो यहीं पर ख़त्म ही कर देते हैं। होमवर्क में क्या देना sir, twelve man plus six man किसी काम को करते हैं आठ दिनों में, और यही काम को अगर दस औरतें प्लस आठ आदमी करते हैं तो नौ दिनों में हो जाएगा। यहाँ से मैन और वुमेन का एफिशिएंसी निकाल दो, और फिर चार औरतें आठ आदमी कितने दिन में करेंगी ये आप निकाल सकते हैं, इसमें दिक्कत नहीं है। ये वाला सवाल होमवर्क के लिए हो गया एक। होमवर्क नंबर दो, दो ही सवाल होमवर्क के लिए बस। क्या ये दो सवाल आप लोग बना पाएंगे? और नहीं बनता है तो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस कर लेंगे। जैसे लास्ट क्वेश्चन में, लास्ट क्लास में जो होमवर्क के लिए मैंने एक सवाल दिया था जिसमें एक बच्चे का कहना है सर शायद क्वेश्चन गलत है, तो ये दो सवाल और वो कल वाला होमवर्क नेक्स्ट क्लास में मैं इंक्लूड कर लेंगे, ठीक है। तो अगली क्लास में हम लोग तीनों क्वेश्चंस को एक बार देख लेंगे ताकि आप लोग क्रॉस चेक कर लेंगे आपका आंसर क्या होगा, ठीक है। अच्छा ये बताओ कि top 100 क्वेश्चन हम लोगों ने अभी तक जो किए हैं, कैसा लगा आप लोगों को सेशन? मतलब arithmetic में कॉन्फिडेंस कैसा है आप लोगों का, मैं ये जानना चाहता हूँ, ठीक है। arithmetic में कैसा चल रहा है आप लोगों का, क्योंकि देखिए सिलेक्शन चाहिए ना, तो क्वाड्रेटिक बना लेते हैं हम लोग, सिंप्लीफिकेशन बना लेते हैं, नंबर सीरीज बना लेते हैं। प्रैक्टिस करोगे तो तीनों चीज़ें अच्छे से बन जाएगी। सिलेक्शन के लिए arithmetic इंपॉर्टेंट हो जाता है, और arithmetic में आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है? मज़ा तो आ गया, बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। अच्छा अच्छे से याद आया कि क्लास में तो अच्छा लगता है, है ना, कई बार ये भी लगता है कि सर घर पे बैठ के जब अकेले तैयारी करते हैं तो थोड़ा दिक्कत होता है। दोस्तों मॉक टेस्ट रेगुलर लगाना है, सिलेक्शन मतलब मॉक टेस्ट। आप अगर रेगुलर मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे तो मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट करो, क्योंकि लास्ट जो उम्मीद है ना कि आपको फाइनली सिलेक्शन देगी वो मॉक टेस्ट ही है। मॉक टेस्ट से बहुत बहुत सारे फायदे हैं। आप मल्टीपल टाइम के क्वेश्चंस का प्रैक्टिस, मल्टीपल टाइप्स के क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लेते हैं। सेकंड, आप सबसे इंपॉर्टेंट टाइम मैनेज करना सीख जाते हैं, कौन से सवाल को कितना टाइम देना चाहिए, ये टाइम मैनेजमेंट भी आप मॉक टेस्ट से सीखने वाले हैं। तो अगर आप लोग मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे दोस्तों तो टाइम निकाल के daily at least one mock test लगाना है। एक दिन पीओ का मॉक टेस्ट लगाओ, एक दिन क्लर्क का मॉक टेस्ट लगाओ, फिर एक दिन पीओ लगाओ, एक दिन क्लर्क लगाओ। इससे फायदा पता है क्या होगा, पीओ में अगर आपके मार्क्स कम आए, आप डिमोटिवेट होते हैं, तो क्लर्क में तो मार्क्स ज़्यादा ही होंगे, वापस से मोटिवेट हो जाएंगे। ताकि आप पीओ में जो क्वेश्चन नहीं बने उसको अच्छे से एनालिसिस करके फिर से पीओ का मॉक टेस्ट लगाएंगे, तो इस बार आपके पीओ के मार्क्स थोड़े बढ़े हुए मिल जाएंगे। वापस से आप क्लर्क लगाओ, कॉन्फिडेंस आएगा, फिर पीओ लगाओ। पीओ को अच्छे से एनालिसिस करना, क्योंकि देखो यार पीओ के कट ऑफ की बात की जाए तो मैक्सिमम कट ऑफ जो लास्ट ईयर गया था आउट ऑफ 80, पीओ का 63 था और क्लर्क का मैक्सिमम कट ऑफ 88 था। दोनों में आप डिफरेंस देख पा रहे होंगे, इतना ज्यादा डिफरेंस, मतलब 14 मार्क्स का डिफरेंस बहुत ज्यादा होता है दोस्त। एक एक नंबर का डिफरेंस बहुत होता है, तो 14 मार्क्स हो गए।
इतना डिफरेंस है, मतलब ये लेवल बहुत ईजी होता है और ये लेवल मॉडरेट होता है। अगर आप इसका ठीक से एनालिसिस करके अपने आप को इम्प्रूव करते हैं तो यहाँ पर ये कट ऑफ भी आप क्वालिफाई करेंगे, ये भी करेंगे, दोनों क्वालिफाई करेंगे। और ये मैक्सिमम नंबर लिए मैंने, सबसे हाईएस्ट किसी स्टेट का कट ऑफ गया था तो 63 था, 77, कुछ स्टेट में कम भी था, जैसे यहाँ 77 है तो 69 भी था, 68 भी था, और ये 63 लिखा तो 57, 58, 59 भी था, डिपेंड्स ऑन स्टेट। ठीक है, चलो तो आज के सेशन को दोस्तों यहीं पर एंड करते हैं, बाकी हम फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। अटेंडेंस अगर मार्क नहीं किया आप लोगों ने, अटेंडेंस मार्क कर देना, और सेशन कैसा लगा होमवर्क के साथ आप लोग कमेंट करके बता देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, बाय बाय, टेक केयर।